साथियों नमस्ते, आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूं। आइए मित्रों, हम लोग junior accountant का जो प्रश्न पत्र प्रथम हुआ है उसकी जो है उत्तरमाला मैं आपके सामने रखने की जो है प्रयास कर रहा हूं। हम लोग बात करेंगे सबसे पहले ये जितने भी सब्जेक्ट है, चाहे हिंदी हो, इंग्लिश हो, चाहे रीजनिंग हो, चाहे मैथ हो, चाहे कंप्यूटर साइंस हो, चाहे जीके हो, तमाम पार्ट जो हैं वो संबंधित फैकल्टी के द्वारा कराया जा रहा है। आप सभी साथी एक बार जुड़ जाइए। मित्रों यहां पर देखिएगा, जैसे जैसे जो प्रश्न आए हैं उसी के अनुरूप आ, मैं जो है इन प्रश्नों का समाधान आपके सम्मुख रख रहा हूं। देखिए पांच नंबर प्रश्न ये था, निम्न में से कौन सा शब्द दो उपसर्गों से नहीं बना है? निम्न में से कौन सा शब्द दो उपसर्गों से नहीं बना है? तो पहला जो है उसमें लिखा है प्रति लिखा है, उप लिखा है और आगे कार है और शब्द जो है आपको दिखाई दे रहा है, आपको शब्द है प्रत्युपकार। इसका मतलब पहला उपसर्ग प्रति है और दूसरा उप है। ये शब्द जो है प्रत्युपकार, ये दो उपसर्गों से बना है, तो ये तो बना है, ये तो इसका उत्तर नहीं हुआ। बी जो विकल्प है मित्रों, उस बी विकल्प को आप लोग देख पा रहे हैं, इसमें एक गड़बड़ हो गई है। सम आ और चार से समाचार बनाया है, तो ये सम में म हलंत होना चाहिए, इसलिए ये जो प्रश्न है इसमें यहां पर ये सम वाली गड़बड़ हो गई है। फिर अति आ और चार, अत्याचार में भी दो उपसर्ग हैं, कोई समस्या नहीं है। निर और बल, निर्बल जो है उसमें एक ही उपसर्ग है, तो इसका उत्तर यह होना चाहिए था, लेकिन हुआ क्या कि ये प्रश्न डिलीट करना पड़ेगा या फिर इसके दो ऑप्शन देने पड़ेंगे। और इसका कारण यह हुआ कि पहला जो शब्द है उसमें क्या है बोलो, सम आ और चार, तो यहां पर यह समस्या जो है हमारे सामने आ गई और ये मामला थोड़ी थोड़ा जो है गड़बड़ हो गया है, ध्यान रखिएगा। तो उसके बाद में निम्न में से सरल वाक्य का उदाहरण कौन सा है मित्रों? पहला है जब तक शिक्षक रहते हैं बच्चे शांत रहते हैं, तो यहां पर यह जो वाक्य हुआ ये तो मिश्र वाक्य हो गया क्योंकि डिपेंडेंसी है। शिक्षक रहते हैं तब बच्चे शांत रहते हैं, इसको हम जो है वो मिश्र वाक्य भी बना सकते हैं और संयुक्त वाक्य भी हो सकता है, तो ये मिश्र वाक्य में, ये भी मिश्र वाक्य में है। शिक्षक के बिना आ गया है इसलिए ये भी नहीं होगा, इसका सही उत्तर होगा शिक्षक के सामने बच्चे शांत रहते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है, इसका डी उत्तर होगा। प्रश्न नंबर उनतीस आपके सामने है, सूची एक के साथ सूची दो का मिलान आपको करना था। सर आपकी आवाज सुनकर बहुत दिल खुश होता है। चलिए मित्रों, आप सभी साथी जो हैं एक बार अपने साथियों के साथ इस व्याख्यान को जोड़ लें। उसके बाद में देखिए ये जो परीक्षाएं होती है, हालांकि मैं इस बात को बड़े भारी मन से ये स्वीकार करता हूं कि प्रश्न पत्र का कोई लेवल नहीं है, किसी प्रकार का कोई भी लेवल नहीं है। इस प्रकार का प्रश्न पत्र बिल्कुल एक लीक से हट करके और पकड़ा दिया गया है, लेकिन फिर भी देखिएगा।
सूची एक के साथ सूची दो का मिलान करना है मित्रों। आंखों का तारा, आंखों का तारा होना आप सब साथी जानते हैं, बहुत प्यारा होना, अर्थात पहला जो है उसमें विकल्प दो होगा। पानी पानी होना, ये अभी कृषि पर्यवेक्षक में भी पूछा गया था, बहुत लज्जित होना, तो यहां पर इसका उत्तर जो है वो एक वाला ऑप्शन जो है यहां पर होगा। अछूता होना अर्थात बेदाग होना, तो इसका चार विकल्प जो है वो सही होगा। अंक भरना अर्थात गले लगाना, अंक गोद को हम कहते हैं, तो यहां पर तीन होगा। अब ये दिए गए जो कूट है इसकी सहायता से यदि इस प्रश्न को हम देखते हैं तो दो एक चार तीन, तो दो एक चार तीन इसका सही उत्तर जो है वो एक नंबर स्वीकार्य होगा। आप सभी साथी ध्यान रखें। शुद्ध वाक्य का चयन कीजिएगा। आप सभी साथी उत्तर भी बता रहे हैं, बताते रहे हैं एक बार, जितने भी साथी जुड़े हैं वो प्रश्नों का उत्तर भी आप लोग देते रहें ताकि आपका अभ्यास भी हो जाए। मुझे लगता है कि ये प्रश्न पत्र जिनका हुआ है वो अभी सेकंड शिफ्ट के लिए जा रहे हैं, इसलिए वो साथी बाद में देखेंगे। लेकिन जो नए भी साथी हैं जिन्होंने इस परीक्षा को नहीं भी दी है उनके लिए भी ये व्याख्यान निश्चित रूप से आगे आने वाली परीक्षाओं में कोई दृष्टि देता होगा। शुद्ध वाक्य का चयन कीजिएगा। मुझे जाना है, आप बैठो, वहां अनेकों लोग खड़े हैं, मेरे को जाना है। पहली बात तो यह है मित्रों कि यहां पर मेरे को जाना है, ये क्या है बोलो, मेरे को जाना है, तो ये मेरे को तो होगा नहीं, क्योंकि मैं, मैंने और मुझे, मैं, मैंने, मुझे और मुझको, इनमें से हमें कोई जो है मुझे और मुझको में से दोनों में से हम प्रयोग कर सकते हैं, तो मेरे को तो ये वैसे शुद्ध है। वहां अनेकों, तो ये वैसे अनेक शब्द जो हैं वो अपने आप में बहुवचन है। अनेक है, जोश है, होश है, दर्शन है, हस्ताक्षर है, वृंद है, जन है, ये सारे के सारे शब्द वैसे ही बहुवचन होते हैं। आप बैठो, यहां पर आप लगा दिया गया सर्वनाम, लेकिन आगे जो है आजा दे दी गई, इसलिए यहां पर आप बैठिए होना चाहिए। क्या होगा, आप बैठिए। तो इसका सही उत्तर जो है 38 का वो मुझे जाना है, ये उत्तर इसका स्वीकार्य होगा। आप सभी साथी इसको ध्यान रखेंगे। आइए उसके बाद में वह नौकर से कपड़े धुलवाता है, वह नौकर से कपड़े धुलवाता है। देखिए वाक्य में कौन सी क्रिया का प्रयोग हुआ है, अकर्मक क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया या फिर सकर्मक क्रिया। आप सभी साथी इस प्रश्न का उत्तर देंगे। यहां बहुत सरल सा प्रश्न है ये। वैसे देखो धोना क्रिया जो है, धोना को जब हम प्रेरणार्थक बनाते हैं तो प्रथम प्रेरणार्थक तो होती है धुलाना और द्वितीय प्रेरणार्थक जो है वो है धुलवाना। तो यहां पर यह कहना नहीं होगा कि इसका सही उत्तर जो है बी होगा। और प्रेरणार्थक में भी पूछ लेता कि कौन सी प्रेरणार्थक है, तो ये धुलवाना जो है वो द्वितीय प्रेरणार्थक है। क्या है बोलो, द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया है, अर्थात किसी की प्रेरणा से जब कोई कार्य हो रहा होता है तब यहां पर यह इसका द्वितीय प्रेरणार्थक हो जाएगा। चलिए आगे लिए चलता हूं। प्रश्न नंबर 47 था, प्रश्न नंबर 48 है। आप सभी साथी एक बार उत्तर दीजिएगा।
सभी साथी उत्तर दीजिएगा। आग लगने पर कुआं खोदना, पहली बात तो छोटी छोटी चीजें हैं जो हमें समझ में आनी चाहिए। मित्रों ये कुआं जो शब्द है वो उसका शुद्ध शब्द यही होता है, ये आपको ध्यान रखना है जो परीक्षा में आया है। हम कुआं बोलते हैं या कुआं बोलते हैं या कुआं लिख देते हैं, आप लोग ध्यान रखेंगे, ये बहुत बार परीक्षाओं में आता है, इसलिए आप सजग रहिएगा। जागरूक और सचेष्ट जीवन में होना बहुत ही आवश्यक है। आग लगने पर कुआं खोदना लोकोक्ति का अर्थ क्या है? विपत्ति आ जाने पर तुरंत समाधान खोजना, तो समाधान खोजने की बात नहीं है यहां पर, विपत्ति आ जाने पर उसका निराकरण करना भी उत्तर होगा, ये आपको ध्यान रखना है, इससे कोई मतलब नहीं है। चलिएगा उसके बाद में आगे लिए चलता हूं। अमूल्य के लिए सही अनेकार्थी शब्द हैं अमूल्य, अर्थात जिसका कोई मूल्य नहीं हो, जिसका मूल्य आंका नहीं जा सके, जिसका मूल्य आंका नहीं जा सके, जिसका मूल्य आंका न जा सके, इसका मतलब इसका एक नंबर ऑप्शन होगा। जो मूल्यवान हो वो तो हम मूल्यवान, इसके लिए तो एक ही शब्द है, यही मूल्यवान, यही शब्द आएगा। जो मूल्यहीन हो वो मूल्यहीन ही ये शब्द है, जिसका मूल्य हो वो जो है समूल्य हम कह सकते हैं। चलेगा। भाववाचक कृदंत का उपयुक्त उदाहरण कौन सा है? पढ़ना, करनी, लुभावना या थकावट। देखिए पढ़ना जो है वो कृदंत तो है, लेकिन यहां पर क्या पूछा है आपसे? भाववाचक कृदंत। तो कृदंत का मतलब क्या है कि भाई क्रिया है और क्रिया में जब प्रत्यय जुड़ करके जो शब्द बनता है वो क्या होता है? कृदंत होता है। अब ये कृदंत जो है यहां पर हम समझ रहे हैं कि ये पढ़ना ये तो संज्ञार्थक क्रिया है, अपनी करनी पार उतरनी ये भी संज्ञार्थक क्रिया है, लुभावना जो है ये है तो कृदंत, लेकिन लुभावना जो शब्द है ये विशेषणवाचक कृदंत है। लुभावना दृश्य ये क्या है बोलो? विशेषणवाचक कृदंत है। क्या है? विशेषणवाचक कृदंत। यहां पर पूछा है भाववाचक, तो हम सभी जानते हैं कि आवट प्रत्यय जो है उसमें आने वाले जो शब्द हैं वो भाववाचक हैं, चाहे थकावट हो, चाहे बनावट या बुनावट हो, चाहे लिखावट हो, चाहे लिखावट हो या चाहे तरावट हो, चाहे हड़बड़ाहट हो, चाहे घबराहट हो, ये आवट आहट इत्यादि जो शब्द होते हैं आप सभी साथी जानते हैं कि यहां पर जो है वो जो है थकावट जो होगा इसका सही उत्तर होगा। आगे लिए चलता हूं। और जिस समास में दोनों पद सामान्यतः प्रधान होते हैं उसे क्या कहते हैं? शायद मुझे लगता है कि जब पांचवी क्लास में बच्चा प्रविष्ट होता है तब ये बात सिखा दी जाती है, लेकिन चलिए कोई नहीं, मैं आ गया हूं तो कुछ चीजें बता देता हूं। पदों की प्रधानता और अप्रधानता के आधार पर समास के कितने भेद होते हैं, मेरी बात को ध्यान से सुनना। पदों की प्रधानता और अप्रधानता के आधार पर समास के कितने भेद होते हैं कि चार भेद। पदों की प्रधानता के आधार पर वैसे समास के सामान्यतः छह भेद होते हैं, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। जिसमें प्रथम पद प्रधान होता है, द्वितीय पद अप्रधान होता है, वो क्या होता है? अव्ययी भाव होता है।
जिसमें पहला अप्रधान होता है, दूसरा प्रधान होता है, वहां पर क्या होता है, वो तत्पुरुष समास होता है। और तत्पुरुष का ही एक भेद कर्मधारय है और कर्मधारय का ही एक भेद हम द्विगु को कहते हैं। जहां पर दोनों पद प्रधान होता है वहां पर द्वंद्व समास होता है, माता पिता, लाभ हानि, सुख दुख, दिन रात, राम लक्ष्मण, गंगा यमुना इत्यादि। जहां पर दोनों पद प्रधान नहीं होते, कोई तीसरा ही पद प्रधान होता है, वहां पर बहुव्रीहि समास होता है। इसलिए मैं दूध पीकर सोता हूं, प्रिय मित्रों, खाना खाकर सोता हूं, गाना गाकर सोता हूं, पूजा करके स्नान करता हूं, ये सारा का सारा जो है यहां पर आप सभी साथी ध्यान रखेंगे कि ये पीकर वाला जो है उसके अंदर ये क्या है बोलो, अकर्मक है नहीं, नाम धातु है नहीं, द्विकर्मक क्रिया इसमें है नहीं, और इसमें होगा पूर्वकालिक क्रिया। एक बार फाइल लग जाती है, आप सभी साथी बने रहें। आगे की फाइल जो है मैं लगवा रहा हूं, आप सभी साथी बने रहें। और आ, कोई यदि आपका प्रश्न भी हो तो जब तक आप लोग मुझसे कर सकते हैं, कोई भी यदि प्रश्न है तो आप लोग कर सकते हैं। तो यहां पर दूध पीकर सोता हूं। उसके मित्रों, उसके बाद में आगे हम लोग देखेंगे, आगे हम लोग देखेंगे, यहां पर देखिएगा, ये हो गया प्रश्न नंबर 86 आपके सामने है। किस मानसिकता से यह प्रश्न पत्र बनाया गया था मुझे तो नहीं पता। परी और भ्रमण से पूछा है कि सही शब्द कौन सा है। ये क्यों इतनी स्याही खराब करी, क्यों पेज खराब करा, ये इसका कोई प्रश्न का कोई मतलब ही नहीं है। केवल तीन इसका सही है, ये तो हर कोई जानता है, परी और भ्रमण। चलिएगा, पूछने की बात ही नहीं थी। निम्न में से कौन सा शब्द अमृत का पर्यायवाची नहीं है? यहां पर देखिएगा, अमृत का पर्यायवाची जो है सुधा, पीयूष, अमीय, ये तीन तो घोषित पर्यायवाची हैं जो वामन शिवराम आप्टे भी लिख रहे हैं, वामन शिवराम आप्टे भी लिख रहे हैं। लेकिन यहां पर हम प्राण और जीवन जो है, यहां इसमें यह प्रश्न इसका क्या होगा? वैसे विकल्प के अनुसार तो यह अनुत्तरित प्रश्न होना चाहिए, क्योंकि विकल्प में तो एक दो तीन कहीं है ही नहीं, कहीं नहीं दिख रहा है, तो इसका मतलब इसका उत्तर अनुत्तरित प्रश्न होना चाहिए। अमृत के लिए प्राण शब्द का प्रयोग भी कहीं कहीं किया गया है, लेकिन जीवन जो है अमृत, क्योंकि प्राण जो है वो हमेशा अमृत होते हैं, आप ऐसे ध्यान रख लेंगे। चलिएगा, उसके बाद में आगे लिए चलता हूं मित्रों। पानी उतरना ये एक मुहावरा है और इसका क्या अर्थ है? तो पानी उतरना का अर्थ क्या है? इज्जत उतारना नहीं, इज्जत लेना नहीं, इज्जत जाना, इज्जत करना। तो यहां पर इसका सही उत्तर जो है वो सी होगा, आप सभी साथी ध्यान रखेंगे। जो थोड़ा जानता है उसके लिए एक शब्द क्या है? आप सभी साथी एक बार प्रश्नों का उत्तर मेरे साथ साथ देते जाइएगा। सेकंड ग्रेड बेस को स्टार्ट कर रहे हो हिंदी का, प्रिय मित्रों, Mahiya पाठशाला पर second grade, first grade, college lecture, NET, SLET, DSSB, TGT, PGT, तमाम तरह के हिंदी के पूरे भारतवर्ष के जो पाठ्यक्रम है वो कराए जाते हैं और आप वहां से देख सकते हैं। ऐप का नाम है Mahiya पाठशाला, ये आपको बताने की वैसे आवश्यकता नहीं है, सभी साथी जानते हैं, लाखों साथी पढ़ रहे हैं। चलिएगा, तो यहां पर जो थोड़ा जानता हो, थोड़ा जानता हो अल्प ज्ञ, ज्ञ का मतलब है जानने वाला, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर। बहुज्ञ बहुत जानने वाला होता है, दूरगामी दूर को सोचने वाला होता है, और जानी जिसके पास जान होता है। तो इसका 97 जो है इसका सही उत्तर जो है वो एक नंबर स्वीकार्य होगा। उसके बाद में आइएगा, मैं आगे लिए चलता हूं। प्रश्न नंबर 108 आपके सामने है, वह समास जिसमें प्रथम पद प्रधान हो उसे क्या कहते हैं। अभी अभी मैंने यहां पर एक डायग्राम के माध्यम से आपको बताया है कि जिसमें प्रथम पद प्रधान होता है उसको हम क्या कहते हैं। तो हम इसको यहां पर ऐसे भी देख सकते हैं, अभी अभी मैंने ये बताया है, इसके माध्यम से आप ये प्रश्न सॉल्यूशन कर सकते हो। यहां पर देखिएगा, प्रथम पद अव्ययीभाव समास में होता है, आप सभी साथी जानते हैं, और इसलिए ये समझ नहीं आया कि समास से तो इतने अच्छे अच्छे प्रश्न बन सकते थे, तो केवल यही बार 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 देने का कोई मतलब था नहीं। तो यहां पर क्या होगा, केवल तीन है यहां पर, तो यहां पर इसका उत्तर हो जाएगा केवल तीन। फिर विकल्प भी दे दिए। चलिए, प्र उपसर्ग से बनने वाले शब्द का चयन कीजिएगा। बड़ा बेतुका प्रश्न यहां पर जो है, पहली बात तो इसमें शब्द कहीं है ही नहीं, ये तो शब्द का विभाजन किया गया है। इसमें तो आपको जो केवल अक्षर ज्ञान से युक्त है, अर्थात जिसको केवल पढ़ना भी आता है वो भी इस प्रश्न को करके आया है, ये बात सही है। यहां प्रा दिख रहा है, यहां प्राब दिख रहा है, ये प्रति दिख रहा है, तो यहां प्रबल, आप और कुछ नहीं तो इनका जो है प्रबल शब्द बना दे करके फिर भी पूछ सकते थे। तो थोड़ा सा जो है इसमें तो शब्द ही नहीं है, ये प्रश्न की ड्राफ्टिंग ही ठीक नहीं है। चलिएगा, तो केवल दो, इस प्रकार का प्रश्न पत्र एक विद्यार्थियों के साथ निश्चित रूप से ये कह सकता हूं कि धोखे के अतिरिक्त कुछ नहीं है। हम रात दिन मेहनत करते हैं, विद्यार्थी रात दिन मेहनत करते हैं, और फिर आप इस प्रकार का प्रश्न पत्र बना देते हो। अब इसमें पढ़ने वाला नहीं पढ़ने वाला सब बराबर हो जाता है। तो यहां थोड़ा सा आगे एक परीक्षक की भी जिम्मेदारी है। अरे भाई, हम किसी ने प्रश्न पत्र बनाया है तो निश्चित रूप से वो प्रौढ़ व्यक्ति होगा, और इस प्रकार के प्रश्नों से एक विद्यार्थी के साथ छलावा मात्र है और कुछ नहीं है। सूची एक के साथ सूची दो का मिलान आपको करना है। लौट कर आया हुआ मित्रों प्रत्यागत होता है, आप सभी साथी जानते हैं। प्रति आगत, प्रति उपसर्ग, आ उपसर्ग और गत मूल शब्द प्रत्यागत होता है। जो किए गए उपकारों को मानता है वो क्या होगा? हाँ, ये पेपर जो है वो अजीब अजब गजब पेपर है। समस्या हमारी सबसे बड़ी यह है कि अभी कृषि प्रयोगशाला वाला पेपर आया, वो बहुत अच्छा पेपर था। अब यहां पर ये Junior Accountant काफी अच्छी पोस्ट है, लेकिन इसमें जो प्रश्न दिए गए हैं वो हास्यास्पद प्रश्न है। जो किए गए उपकारों को मानता है तो किए हुए को मानने वाला कृत किया हुआ और ज्ञ मानने वाला कृतज्ञ होता है मित्रों।
और यहां पर इसका उत्तर हो जाएगा एक। जो किए गए उपकारों को नहीं मानता है वो कृतघ्न होता है। कृतघ्न अर्थात किए हुए को जो मार देता है वो कृतघ्न होता है। और आया हुआ जो है ये आगत होता है। चलो कोई नहीं, जैसा भी दिया, लेकिन इसका मिलान हम कर सकते हैं। क्या होगा बोलो? आ, तो है इसका पहले का हो जाएगा आपका तीन, तो ये तो होगा नहीं, ये होगा नहीं, लो एक में ही उत्तर आपका निकल गया, इसमें कोई समस्या इसमें है ही नहीं, केवल एक आना चाहिए आपको। निम्न में से कौन सा शब्द जो है इसमें एक भेद शब्द दिया है और इस भेद शब्द का अनेकार्थी नहीं है। आप सभी साथी इस बात को ध्यान रखेंगे, भेद शब्द का अनेकार्थी नहीं है। अंतर्भेद को कहते हैं, प्रकार भी कहते हैं, भेद खुल गया, रहस्य खुल गया, लेकिन इसमें काम नहीं होता, इसका मतलब ये इसका अनेकार्थी नहीं है। चलिए 132वां प्रश्न आपके सामने है, पूछा गया है कि शुद्ध वाक्य का चयन कीजिएगा। सभी साथी बताइएगा, शुद्ध वाक्य का चयन कीजिएगा। मैं तुम्हारी काम करता हूं, ये तो कोई भी बता देता कि तुम्हारा काम करता हूं, इतने तो हम जो हैं पढ़ने वाले मूर्ख नहीं हैं। उसे मृत्युदंड की सजा मिली तो सजा की कोई जरूरत नहीं है, मृत्युदंड और सजा अपने आप में पर्यायवाची शब्द है। और दिल्ली में कई दर्शनीय स्थल हैं, ये ठीक है। गर्म कप चाय दो, चलिएगा इसको हम कुल मिलाकर के मैं आपको ये आपको बताने की जरूरत नहीं है। वैसे इस पेपर के सॉल्यूशन का कोई बहुत ज्यादा मतलब तो नहीं है, लेकिन हाँ हम इस दृष्टि से इसको आकलन हमें करना चाहिए कि हाँ प्रश्न पत्र ऐसे भी आते हैं क्या, और इतने गजब के भी बनते हैं क्या। चलिएगा, सूची एक के साथ सूची दो का मिलान करना है। परिश्रमी व्यक्ति अच्छे लगते हैं, यहां पर देखो परिश्रमी व्यक्ति अच्छे लगते हैं, मालिक ने कहा कि कल छुट्टी रहेगी, परिश्रमी व्यक्ति अच्छे लगते हैं, सरल वाक्य है। मालिक ने कहा कि कल छुट्टी रहेगी, मिश्र वाक्य है। वह आया और कुछ नहीं कहा, वह आया और कुछ नहीं कहा, ये आ, ये वाक्य की फ्रेमिंग ही सही नहीं है, लेकिन चलिए संयुक्त वाक्य मान लेते हैं। और आप क्यों नहीं खाते हैं, चलो नहीं खाते हैं, हमारी इच्छा है, प्रश्नवाचक सर्वनाम है, प्रश्नवाचक वाक्य है। तो अब इसका हम उत्तर जो है इसमें ढूंढ लीजिएगा। पहले में एक दो कहां आ रहा है, तो पहले में दो एक में ही आ रहा है, देखो बाकी कहीं दो है ही नहीं। तो बिल्कुल जो है आ, सारी व्यवस्थाएं आ, जो है पहले से करके आपको दी गई है कि आप किसी भी तरह की कोई गलती नहीं करें। गलती की गुंजाइश जो है वो शून्य हो गई है इस प्रश्न पत्र में। प्रारब्ध का विलोम शब्द का चयन कीजिएगा। प्रारब्ध जो शब्द है उसका विलोम शब्द जो है वो क्या होगा ये आपको बताना है। अभी बहुत सारे प्रश्न रह गए हैं, शायद मेरे आ, आ, जो है सही हुआ नहीं है ये। मित्रों यहां पर देखिए प्रारब्ध क्या है, प्रारब्ध कहते हैं भाग्य को, और प्रारब्ध का एग्जैक्ट जो विलोम शब्द जो होता है वो होता है अनारब्ध। क्या होता है बोलो, अनारब्ध होता है। आप ऐसे ध्यान रखेंगे, आप सभी साथी बने रहे। प्रश्न सारे नहीं दिए आपने।
तो प्रारब्ध का विलोम शब्द जो है इसमें वैसे एग्जैक्ट कुछ है नहीं, लेकिन इसको हम पौरुष मान सकते हैं भाई। प्रारब्ध भाग्य है, पौरुष जो है कुछ अलग चीज होती है। मित्रों कुछ प्रश्न जो हैं इसमें रह गए हैं तो मैं आपको ऐसे ही एक बार बता देता हूं, आप सभी साथी एक बार जुड़े रहें, उसके बाद में आगे साइंस वाला जो है वो हम करेंगे। क्या इसमें तो कहीं नहीं रह गया है, एक बार मैं देख लेता हूं। हाँ, ये तो सारे हमने कर दिए हैं मित्रों। आ, कुछ प्रश्न इसमें जो हैं वो छूट गए हैं, मैं आपको बता देता हूं, आप सभी साथी बने रहे मेरे साथ। चलिए मैं बता देता हूं आपको, कोई बात नहीं। तो यहां पर देखिएगा जो है एक प्रश्न आपका, एक प्रश्न जो है भाववाचक कृदंत हो गया है, आग लगने पर कुआं खोदना हो गया है। और हाँ, एक प्रश्न मित्रों 57 प्रश्न जो है वो देखिएगा आप लोग। 57 प्रश्न ऐसा था, मैं आपके सामने एक मिनट के लिए लिख देता हूं। ये यहां पर ये सूची एक थी और यहां पर ये तो यहां पर इसका मिलान जो है हम जानते हैं कि असुर और दानव एक ही होता है, आग और अनल एक ही होता है, याद रखिएगा। अनिल जो है, अनिल हम हवा समीर मरुत को कहते हैं। अश्व जो है वो तुरंग होता है और अतिथि पाहुन, ये वस्तुतः इसके लिए शब्द है संस्कृत में प्राघूर्ण, अर्थात पाहुना आना। और इसका 57 नंबर प्रश्न जो है उसमें दिए गए विकल्प में जो एक नंबर है वो इसका सही उत्तर होगा। आप सभी साथी इस हिसाब से अपने आप को अपडेट कर लीजिए। फिर उसके बाद में मित्रों एक प्रश्न नंबर जो है वो 63 जो है वो शेष रह गया था, उसमें ऐसा था, इसमें सूची एक है और सूची एक के साथ में सूची दो का आपको मिलान करना था। सूची एक के साथ में सूची दो जो है बहुत सरल सा प्रश्न दिया है, आप सभी साथी इसका उत्तर चुनिएगा। अ आ दिया है, फिर उसके बाद में अ प्लस ई दिया है और फिर उसके बाद में ई प्लस उ दिया है और फिर उसके बाद में ओ प्लस अ दिया है। ये प्रश्न नंबर जो है वो 63 था। इधर मित्रों यहां पर is equal to करके और यहां पर देखिएगा गुण स्वर संधि दी है, गुण स्वर संधि दी है, फिर उसके बाद में दीर्घ स्वर संधि है, दीर्घ स्वर संधि है, फिर उसके बाद में अयादि स्वर संधि है और फिर उसके बाद में यण स्वर संधि है। अब देखिएगा ये संरचनात्मक प्रश्न पूछा गया था। अ और आ जो है इसका मतलब यहां पर दीर्घ होगा। अ और ई ये संरचना किसकी है, गुण संधि की है। ई के बाद में उ आना ये यण संधि की ओर इशारा करता है और ओ के बाद में अ आना ये आपका आयादि संधि की तरफ इशारा करता है। 63 नंबर प्रश्न इस सीरीज में ये था और इसका उत्तर जो है वो एक होगा। आप साथी इसके अनुसार अपने आप को अपडेट कीजिए। उसके बाद में प्रश्न नंबर जो है 67 मित्रों, 67 जो प्रश्न है उसके बारे में मैं बात कर लेता हूं। प्रश्न नंबर 67 था, यहां पर देखिएगा, यहां पर भी सूची दी गई है, सूची एक है और उसके बाद में सूची दो है, सूची एक और सूची दो है मित्रों। यहां पर देखिएगा अति प्लस इव है, दिक और गज है, दिक और गज है, और नी ही और चल है, नी और चल है, और उसके बाद में नर और ईस है। यहां पर ये जो है ए बी सी डी है, ए बी सी और डी। इधर जो है वो आपको एक दो तीन और चार, यहां पर देखिएगा व्यंजन संधि लिखी थी, व्यंजन संधि लिखी है, यहां पर दीर्घ स्वर संधि लिखी है, एक जगह गुण संधि है और एक जगह विसर्ग संधि है। प्रश्न नंबर 67 है। अब यहां पर अतीव जो है वो दीर्घ संधि का उदाहरण है, दिग्गज व्यंजन संधि का उदाहरण है, निश्चल विसर्ग संधि का उदाहरण है और नर ईश गुण संधि का उदाहरण है। 67 नंबर जो प्रश्न है मित्रों, इसका सही उत्तर जो है वो क्या हो जाएगा मैं आपको बता देता हूं। एक में दो और फिर उसके बाद में जो है तीन जो है यहां पर इसका सही उत्तर जो है दो एक, दो एक, इसका मतलब इसका बी उत्तर जो है वो करेक्ट होगा। आगे मैं आपको लिए चलता हूं और उसके बाद में आगे जो प्रश्न है जो इसमें छूट गया है मैं एक बार हाथ से लिख देता हूं। आ, मित्रों यहां पर जो है आप सभी साथी बने रहें। परिभ्रमण वाला हमारा हो गया था और एक बहुत अच्छा प्रश्न इसके अंदर जो आया है वो यहां पर एक ही प्रश्न जो थोड़ा सा मुझे अच्छा लगा है वो सूची एक है और सूची दो है। ये सूची से संबंधित प्रश्न है और ये संधि का प्रश्न था। देखो यहां पर दिया है पितृ और ऋण, पितृ और ऋण दिया है और यहां पर गंगा और ऊर्मी दिया है। ऊर्मी लहर को कहते हैं, हम सभी साथी जानते हैं। और इधर जो है परम और औषध दिया है, परम धन औषध दिया है और इधर जो है मधु और आले दिया है, मधु प्लस आले दिया है। आपको इसमें यह बताना था कि इसमें कौन कौन सी संधि है, तो इस प्रकार से यह प्रश्न था। इधर जो है एक दो तीन और चार, यहां पर मित्रों वृद्धि संधि क्या है, वृद्धि संधि, फिर उसके बाद में गुण संधि, फिर उसके बाद में दीर्घ संधि और फिर उसके बाद में यण संधि। तो पितृ और ऋण जो है उसमें क्या होगी बोलो, दीर्घ संधि होगी। क्या होगी, दीर्घ संधि होगी, ये आपको ध्यान रखना है। और ये शब्द बन जाता है पितृण, क्या बनता है, पितृण शब्द बन जाता है। ये ऐसे ही में बहुत बार पूछा जाता है। गंगा और उर्मी की जो संरचना है उससे शब्द बनता है गंगोर्मी।
अर्थात गंगा की जो लहर है वो गंगोर्मी है और ये गुण संधि बनती है। परम और औषध, यहां पर ये वृद्धि संधि बनेगी मित्रों और ये शब्द बनता है परमौषध। क्या बनेगा? परमौषध। और मधु और आले से यण संधि होगी और ये शब्द जो है वो क्या बनेगा? मध्वालय बनेगा। तो इस प्रकार से आप सभी साथी अपने आप को इसमें अपडेट करेंगे। और उसके बाद में देखिएगा ये प्रश्न नंबर जो है, आ, जो है आप सभी साथी बने रहें। आ, हाँ, ये जो है, चलिए मुझे लगता है कि हिंदी के प्रश्न जो आए हैं वो सब मित्रों मैंने आपको करा दिए हैं और यही प्रश्न जो है वो थे, तो आप सभी साथी उसके अनुसार जो है वो अपना मिलान कर लीजिएगा। और ये जो मैंने कुछ बताया है उसको आप बिल्कुल प्रामाणिक मानते हुए आगे बढ़िएगा। आगे मित्रों अब जो है वो साइंस का जो है पार्ट, जो जो भी प्रश्न आए हैं उसके बारे में बात करेंगे। अतीव निश्चल, दिग्गज और नरेश। चलिए दीपेंद्र सर जो हैं वो आपको साइंस के बारे में आपसे बात करेंगे। दीपेंद्र सर।
धन्यवाद सर। नमस्कार दोस्तों, अच्छा होगा पेपर आज का, आज का मेरी यही आशा है कि सभी ने पेपर दिया होगा। तो वैसे अगर मैं मोटे-मोटे तौर पे साइंस के पेपर की बात करूं तो एवरेज पेपर जो है वो कहने, कह सकते हैं हम कि भाई पेपर जो था वो एवरेज लेवल का था, ज़्यादा ना हार्ड था और ना ज़्यादा इजी था, ठीक है। तो आप लोग जो है अगर जिसने अच्छे से प्रिपरेशन की होगी, अच्छे से प्रिपरेशन का मतलब ये है कि जिसने जो बेसिक बेसिक पढ़ा होगा प्लस थोड़ा बहुत जो है बेसिक से थोड़ा ऊपर अप लेवल का पढ़ा होगा, वो लोगों ने बहुत अच्छे से क्वेश्चंस कर पाए होंगे। चलिए तो अपन देखते हैं क्वेश्चन जो है फर्स्ट कहाँ से स्टार्ट हुआ है, देखते हैं, उसके बाद में जो चर्चाएं हैं वो स्टार्ट करते हैं हमारे क्वेश्चंस की। <clears throat> हाँ बिल्कुल, हाँ तो सभी लोग एक बार जुड़े रहिए और वीडियो को जो है आप लोग शेयर कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, जो जो लोग देख रहे हैं लाइव, ताकि और भी बच्चे जिन्होंने पेपर दिया है या जिन्होंने पेपर नहीं दिया उनके लिए भी काम की बात है। क्योंकि देखिए ये सब्जेक्ट आपके हर एग्जाम में आएंगे, आपको देखना है कैसा पेपर का लेवल है। चूंकि अब जो है R S S M, R S M S S B की बोर्ड की जो कमान है वो एक रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर के हाथ में, तो आपको देखिए कि किस प्रकार से हो जाते हैं, है ना, किस प्रकार से पेपर का लेवल बन रहा है। चलिए तो अपन स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर में। सबसे पहला क्वेश्चन, सबसे बड़ी बात इस पेपर की ये थी कि थोड़ा बटे हुए क्वेश्चंस है, तो अलग-अलग जगह है, एक-एक जगह नहीं है। तो अगर मैं बात करूं क्वेश्चन की, तो सबसे पहला क्वेश्चन जो विज्ञान का आता है, सबसे पहला क्वेश्चन जो विज्ञान का आता है वो आपके एट नंबर पे है। कितने नंबर पे है? एट पे। तो पहला क्वेश्चन ये रहा आपका, देखिएगा मेरे हिसाब से सभी को दिख रहा होगा। चलिए, है ना, पहला क्वेश्चन ये है आपका कि इन अ डोमेस्टिक सर्किट, यानी अगर बोलूं मैं घरेलू परिपथ के अंदर सभी युक्तियों को जोड़ा जाता है। तो आप सभी को पता है हमारे घरेलू उपकरण जो होते हैं घर के अंदर, विद्युत संयोजन व्यवस्था जो होती है हमारे घरों में, उसमें सभी उपकरण किस क्रम में जुड़े होते हैं? समांतर क्रम में जुड़े होते हैं। चूंकि हमें धारा ज्यादा प्रवाहित करनी होती है, धारा ज्यादा प्रवाहित करनी होती है तो प्रतिरोध को क्या रखना पड़ेगा? कम। तो सभी जो उपकरण होते हैं वो किस में जुड़े होते हैं? समांतर क्रम में। बस एक फ्यूज तार जो होता है वो स्विच के साथ श्रेणी क्रम में लगाया जाता है। तो फ्यूज के अलावा बाकी सभी उपकरण किसके अंदर जुड़े होते हैं दोस्तों? किसके अंदर जुड़े होते हैं? समांतर क्रम में। तो ये आपका ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी जो है वो आपका करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा, जो आपका कौन सा है? समांतर क्रम, ठीक है ना। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन जो है वो आपका आंसर ठीक हो जाएगा। सभी लोग करके आए होंगे इस क्वेश्चन को, तो जो जो लोग करके आए उनका सही है ये, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है इलेवन नंबर। इलेवन क्वेश्चन है आपका, देखिए ध्यान से। क्वेश्चन है इलेवन कि कार्बन चक्र से संबंधित क्वेश्चन है, है ना, कार्बन चक्र से संबंधित क्वेश्चन है। तो अगर हाँ जूम करूं, ओके ओके ओके, ये लीजिए आपको जूम कर दिया। अब देखिए, अब साफ दिख रहा होगा बिल्कुल, है ना। चलिए, कार्बन चक्र से संबंधित प्रश्न है, ये रहा आपके, है ना, कार्बन चक्र से संबंधित प्रश्न है। और क्वेश्चन दिया हुआ है कि दिए गए कथनों को कार्बन चक्र के संदर्भ में दिखाई नहीं दे रहा, अभी दे रहा होगा, ठीक, अब दे रखा होगा, ठीक है, अभी दिखाई दे रहा है बिल्कुल, हाँ ठीक। तो नीचे दिए गए कथनों को कार्बन चक्र के संदर्भ में सही क्रम में जमाइए, है ना। और कार्बन चक्र कहां से स्टार्ट होता है उसके संदर्भ में आपको इसको जमाना है। तो सबसे पहले देखिए, है ना, वायुमंडल से CO2 से स्टार्ट होगा सबसे पहले, और ये वायुमंडल के अंदर CO2 सबसे पहला हो जाएगा। उसके बाद में मैं अगर बात करूं, है ना, सबसे पहला है, उसके बाद में क्या होगा, पौधों के अंदर जो ऑर्गेनिक कार्बन होती है, पौधों के अंदर जो जैव कार्बन होती है उसको लिया जाता है। तो दूसरा प्रक्रम क्या हो गया, पौधों में जैव कार्बन, ठीक है। उसके बाद में अगला प्रक्रम क्या आता है, देखिए पशुओं के अंदर जो जैव कार्बन है उसको लिया जाता है कार्बन चक्र के अंदर। तो आ, सबसे पहले थ्री वन फोर, देखो आप थ्री वन फोर कहां दिख रहा है, बी ऑप्शन के अंदर। अच्छा, उसके बाद में क्या होता है, हमें पता होना चाहिए जैव पदार्थ जो होते हैं जितने भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, उनका जीवाणु द्वारा विघटन कर दिया जाता है, है ना। और फिर मृदा के अंदर जो है इनऑर्गेनिक कार्बन अवशोषित कर ली जाती है। तो लास्ट के अंदर क्या होता है, जो सॉइल होती है, मृदा होती है, उसके अंदर क्या आ जाती है, इनऑर्गेनिक कार्बन यानी अजैविक कार्बन आ जाता है। अब ये जिसने कार्बन चक्र पढ़ रखा होगा उसको अच्छे से समझ में आएगा, जिसने कार्बन चक्र नहीं पढ़ रखा होगा उसके बिल्कुल ऊपर से जाएगा मामला। तो अभी हमें सिर्फ आंसर बताना है चूंकि, तो ये मैंने बी ऑप्शन इसके अंदर टिक कर दिया है और बी ऑप्शन आपके पास आ जाएगा मृदा में अजैविक कार्बन। चलिए क्या हो गया इसको, ठीक। अगला प्रश्न, अगला क्वेश्चन है 15 नंबर, ठीक, ये रहा 15। देखिए सर ये यहीं से आएगा क्या ड्रॉ, यहीं वापस उसको करना पड़ेगा ना, ठीक। चिप्स उत्पादक अधिकतर चिप्स को उपचयित होने से बचाने के लिए उनके थैलों को कौन सी गैस भरी जाती है? तो देखिए आपने देखा होगा, आप ब, आप ना बचपन के अंदर या अभी भी चिप्स के पैकेट लेके आते होंगे या नमकीन की थैली लेके आते होंगे, तो आपने चिप्स देखा होगा, और मान लो आप चिप्स की बड़ी थैली लियो तो उसके अंदर देखना आप चिप्स तो आती है इतनी सी हवा भरी हुई होती है इतनी बड़ी, ठीक है, देखा होगा आपने। तो आप बोलते हो बोला हवा तो इतनी सारी ये चिप्स है चार ही, उसका मतलब क्या होता है, क्या क्या भरी होती है उसके अंदर? उसके अंदर नाइट्रोजन गैस भरी होती है विकृत गंधिता नामक अभिक्रिया से बचाने के लिए। विकृत गंधिता में क्या होता है, ये चिप्स ऑक्सीजन से क्रिया करके ऑक्सीकरण करके एक परत बन जाती है और फफूली सी बन जाती है। आपने देखा होगा दुर्गंध आती है और आप जिसको कहते हो ना जाड़े जम जाते हैं, है ना, जैसे अचार के अंदर आ जाती है ना फफूंदी, वैसे ही इसके अंदर आती है। विकृत गंधिता से बचाने के लिए कौन सी गैस भरी जाती है दोस्तों? नाइट्रोजन गैस भरी जाती है। कौन सी गैस भरी जाती है? नाइट्रोजन गैस भरी जाती है, ठीक है। चलिए अगला, अगला क्वेश्चन आपके पास 15 के बाद है 19, है ना, थोड़ा सा 19 क्वेश्चन है इसके अंदर, थोड़ा सा क्या है क्वेश्चंस ऊपर नीचे है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आ, देखना पड़ेगा थोड़ा सा, ठीक, ओके। आप सर मुझे बता देना अगर कहीं पे छोटा हो तो, है ना, ठीक है, ओके। 19 क्वेश्चन है, आपको एक साइड दिए हुए हैं रोग और दूसरी साइड दिए हुए हैं इसके कारक कि कौन सा रोग किसकी वजह से होता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, विटामिन से संबंधित रोग भी है और प्रोटीन और आयोडीन से संबंधित रोग भी है। तो देखो ऐसे क्वेश्चन को कैसे अप्रोच करना है, सबसे पहले आपको जो आता है उसको देखो। जैसे अगर मैं बात करूं, अगर मैं पेपर दे रहा हूं तो मेरे को सबसे पहले ये दिखेगा गोइटर रोग, जिसको घेंगा या गलगंड रोग कहते हैं, है ना, यहाँ पे गेंद सी बन जाती है, देखा होगा आपने कहीं के, है ना। वो किसके कारण होता है? भोजन के अंदर अगर आयोडीन की कमी हो जाए तो घेंगा या कौन सा रोग हो जाता है, गलगंड रोग हो जाता है। तो गोइटर की कमी से, गोइटर किसकी कमी से होता है? आयोडीन की कमी से होता है। तो यानी सी का फोर्थ, है ना। तो देखिए सी का फोर्थ कहाँ है, तो सर सी का फोर्थ तो दो तीन जगह दिख रहा है हमें, है ना। सी का फोर्थ तो कितनी जगह दिख रहा है, दो तीन जगह दिख रहा है। सी का फोर्थ तो हमें कितनी जगह दिख रहा है, दो तीन जगह दिख रहा है, कोई बात नहीं। तो कोई अपन को ये देखिए सी का फोर्थ, सी का फोर्थ, अच्छा दो ही जगह दिख रहा है, ओके कोई बात नहीं। अब उसके बाद में अगर मैं बात करूं pellagra, pellagra vitamin B three की वजह से होता है तो विटामिन बी हो गया, तो ये पेलेग्रा इसकी वजह से हो गया, है ना। ये पेलेग्रा जो है ये विटामिन की वजह से हो गया, गोइटर जो है वो आयोडीन की वजह से हो गया। तो सी का फोर्थ और ए का सेकंड, सी का फोर्थ और ए का सेकंड, देखिए सी का फोर्थ ए का सेकंड मेरे हिसाब से यही दिख रहा है। और फिर अगर अपन देखें तो मेरास्मस रोग प्रोटीन की वजह से होता है, जिसको जिसको अपन क्या बोलते हैं, सूखा रोग भी बोलते हैं। चलिए, और जीरोफ्थैल्मिया विटामिन ए की वजह से होता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसके अंदर, ऑप्शन नंबर डी का फर्स्ट, हाँ तो ये option number B is the correct answer हो जाएगा आपके, ठीक है। डी कौन सा आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर आपका। अच्छा 17 के बाद में 19 के बाद में आपका है 27, क्वेश्चन नंबर 27 है ना, क्वेश्चन नंबर 27 आपका जो है उसको करते हैं अपन, क्वेश्चन नंबर 27, ओके।
क्वेश्चन नंबर 27, ये क्वेश्चन नंबर 27 है आपका, ये रहा। ओके, अब देखिए अच्छा क्वेश्चन है। एक एक्स एक नरम तत्व है जो जिसे चाकू की सहायता से काटा जा सकता है और उसे हवा में खुला नहीं रखा जा सकता, ठीक है, और वह पानी के साथ बहुत तेजी से अभिक्रिया करता है। एक्स को पहचानो। आप सभी बचपन में पढ़ के आए होंगे, सोडियम जो होता है उसको केरोसिन की बोतलों में बंद करके रखा जाता है, क्योंकि अगर इसको खुला छोड़ देंगे तो यह हवा में क्या हो जाएगा, उड़ जाएगा। सुना होगा आप सभी ने, सोडियम को केरोसिन की बोतलों में बंद करके रखा जाता है। तो सोडियम वो तत्व है जिसको केरोसिन की बोतलों में बंद करके रखा जाता है, अगर इसको वायु में खुला छोड़ देंगे तो ये क्या कर जाएगा, अभिक्रिया कर जाएगा और उड़ जाए, मतलब हानिकारक अभिक्रिया कर लेगा, वायु के साथ में उड़ जाएगा। चलिए 27 के बाद में 31 आपका ऑप्शन, हाँ नीरज सैनी जी बिल्कुल सही है आपका ऑप्शन नंबर ए 31। अब इसका आपको बताना है, मलेरिया रोग से क्वेश्चन पूछा हुआ, आप बताइए कि क्वेश्चन है आपका 31, अगर मलेरिया परजीवी आरबीसी कोशिकाओं में प्रवेश कर जाता है तो बताओ फिर वो कौन से अंग को नुकसान पहुंचाता है। तो आप सभी को पता होना चाहिए मलेरिया रोग जो है अगर आपके शरीर में पहुंच जाए आरबीसी कोशिकाओं के अंदर तो वो आपके लिवर के पास चल जाता है। आरबीसी से प्रवेश करके कहां चल जाएगा, लिवर के अंदर, यकृत को प्रभावित करता है। किसको प्रभावित करता है दोस्तों, यकृत यानी लिवर को प्रभावित करता है। जी बिल्कुल सही आंसर है आपका, है ना। जो लीवर जो है उसको क्या करता है दोस्तों, प्रभावित करता है। अगला क्वेश्चन थर्टी वन के बाद में फोर्टी फाइव, है ना, फोर्टी फाइव जो है आपका क्वेश्चन आगे है। इसके बाद में साइंस का जो प्रश्न है, ठीक है, अलग अलग जगह अलग अलग क्वेश्चन है, इसलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है आपके। चलिए अगला क्वेश्चन है अब आपका कि ऐसी कोशिकाएं आपको बतानी है जो अपरिपक्व होती है, है ना, ऐसी कोशिकाएं बतानी है जो कैसी होती है दोस्तों, अपरिपक्व होती है। चलिए अब दिख रहा होगा आपको, एकमात्र प्रकार की आदि परिपक्व कोशिकाएं, हाँ बिल्कुल नीरज सैनी जी सही है आपका आंसर, कोशिकाएं जिनमें विभिन्न प्रकार की कोशिकाओं में विकसित होने की असामान्य क्षमता पाई जाती है, असाधारण क्षमता पाई जाती है, उसको क्या कहते हैं? आपका सही आंसर है स्टेम कोशिकाएं, जिन जिन ने बोला उनका करेक्ट आंसर है। स्टेम कोशिकाओं में क्या होता है कि ये मैच्योर सेल होती है। कैसी सेल होती है? मैच्योर सेल होती है। इमेच्योर सेल जो क्या करती है, इनमें है ना विभाजन की क्या होती है, अविकसित असाधारण क्षमता पाई जाती है। चलिए ओके, अगला उसके बाद में इस टाइम कोशिकाओं की सीधी सीधी परिभाषा है बायोटेक्नोलॉजी से, है ना। उसके बाद में अगला 45 के बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन जो है 53 है आपका, है ना, 53, 53, 53 कहाँ गया? ओके <coughs> सॉरी, ये धातु और अधातु से क्वेश्चन है दोस्तों, धातु और अधातु से, है ना। अच्छा इंग्लिश में है तो ये हिंदी में लेते हैं अपन इसको थोड़ा।
चलिए धातु धातु से क्वेश्चन है। पारा, पारा के लिए आप सही बताइए, पारा के लिए आंसर क्या होगा? तो अगर मैं बात करूं पारा यानी मरकरी, मरकरी एकमात्र ऐसी धातु है जो कमरे के ताप पर किस अवस्था में पाई जाती है? द्रव अवस्था में पाई जाती है। मरकरी एकमात्र, अब तो दिख रहा है नीरज जी, हाँ, मरकरी एकमात्र ऐसी धातु है जो कमरे के ताप पर किस अवस्था में पाई जाती है? द्रव अवस्था में पाई जाती है। ठीक है, कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? पारा है। आयोडीन क्या होती है? आयोडीन एकमात्र ऐसी अधातु है जो अधातु होते हुए चमकीली होती है, बाकी सारी अधातुएं चमकीली नहीं होती है, धातुओं में चमकीला का गुण पाया जाता है। आयोडीन एकमात्र ऐसी अधातु है जो कैसी होती है? चमकीली होती है। तो अगर मैं बात करूं चमकदार अधातु कौन हो जाएगी? आयोडीन। अगर मैं हीरा की बात करूं तो हीरा जो होता है वो दुनिया का सबसे कठोर पदार्थ होता है, आप सभी को पता होना चाहिए। तो हीरा जो है दुनिया का सबसे कैसा पदार्थ है? कठोरतम पदार्थ है। बिल्कुल राजेंद्र जी सही आंसर है। उसके बाद मैं ग्रेफाइट की बात करूं तो ग्रेफाइट जो है अधातु होते हुए भी आपको पता है कार्बन का अपर रूप होता है ग्रेफाइट और परतीय संरचना होती है, इसमें एक मुक्त इलेक्ट्रॉन पाया जाता है, इसीलिए ये विद्युत का क्या करता है? चालन करता है। तो ग्रेफाइट जो है वो अधातु होते हुए भी विद्युत का क्या करता है? चालन। तो ए का फोर्थ, ए का फोर्थ आपको तीन जगह दिख रहा है, बी का थर्ड, ए का फोर्थ, बी का थर्ड, ए और सी में दिख रहा है, सी का फर्स्ट, तो सी का फर्स्ट आपको कि, आ, किस किस में दिख रहा है? ये ए ऑप्शन है ना, तो ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ए ऑप्शन 53 का ए। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों 59 की। किसकी बात करते हैं? 59 की। ओके, 59 क्वेश्चन जो है आपका वो क्या कह रहा है? बहुत आसान क्वेश्चन पूछा है 59। केचुआ जो होता है वो खाद को बदलता है, किस, क्या प्रक्रम कहलाता है? बचपन से सुनता है वो वर्मी कंपोस्ट, आपने सुना होगा वर्मी कंपोस्ट खाद, केचुआ जिसको किसान का मित्र कहा जाता है, वर्मी कंपोस्ट नाम की प्रक्रिया खाद बनाता है वो, तो वर्मी कंपोस्ट इसका नाम हो जाएगा, वर्मी कंपोस्टिंग, कृमि कंपोस्टिंग जिसको कहते हैं, है ना। बस ये हिंदी में थोड़ा कृमि आपने सुना नहीं होगा तो अंग्रेजी में देख लेते हैं, वर्मी कंपोस्टिंग लिखा हुआ है, ठीक है। केचुआ जो खाद बनाता है वर्मी कंपोस्टिंग प्रक्रिया कहलाती है। बहुत आसान क्वेश्चन था। 59 के बाद में 78 पे आ जाते हैं सीधा अपन। अगला जो प्रश्न आप ज्ञान का है वो सीधा 78 पे है। किस पे है दोस्तों? 78 पे, ठीक है। तो 78 पे बात करते हैं अपन, 78 पे बात करते हैं, 78। चलिए बने रहिए सभी लोग। हाँ ये रहा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है 78।
निम्न में से कौन सा रक्त समूह सर्वग्राही है? सर्वग्राही रक्त समूह कौन सा होता है? तो आप सभी को पता है ओ ग्रुप जो होता है, ओ ब्लड ग्रुप, वो सर्वदाता होता है, है ना, और ए बी जो होता है वो सर्वग्राही होता है। तो आपको वैसे प्लस माइनस का चक्कर जाना ही नहीं है इसके अंदर, क्योंकि वह इसमें माइनस है ही नहीं, आर एच कारक उपस्थित ही है प्लस के अंदर, ठीक है। तो सीधा सीधा ए बी प्लस आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ए बी प्लस, ठीक है। ए बी प्लस आपका आंसर हो जाएगा। सर्वग्राही इनमें से कौन है आपका, ए बी प्लस है, ठीक है। क्वालिटी बढ़ा, हाँ ठीक है, ओके। अगला जो है आपका नेक्स्ट 78 के बाद में 80 क्वेश्चन है ना, नंबर 80, हाँ बिल्कुल ए भी सही है आपका। 80 को 80 नंबर क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं अपन दोस्तों। 80 क्वेश्चन है आपका, सीधा सीधा आपसे क्वेश्चन पूछा हुआ है नाइट्रोजन चक्र से। किससे प्रश्न पूछा हुआ है? नाइट्रोजन चक्र से यह प्रश्न पूछा गया है आपसे। नाइट्रोजन स्थिरीकरण के अंदर क्या होता है? तो आप सभी को पता है, है ना, नाइट्रोजन स्थिरीकरण के अंदर क्या होता है। तो नाइट्रोजन स्थिरीकरण के अंदर वायुमंडल की नाइट्रोजन का नाइट्रोजन के यौगिकों में परिवर्तन हो, <clears throat> कौन सा, हाँ 80, हाँ 80 क्वेश्चन ही ना, हाँ ठीक है ओके। तो 80 क्वेश्चन के अंदर आपको बोला है सबसे पहले नाइट्रोजन चक्र है और इसको आपको क्या करना है, बैलेंस करना है, किसका किसमें होता है। तो नाइट्रोजन स्थिरीकरण का मतलब क्या है? नाइट्रोजन स्थिरीकरण का मतलब होता है वायुमंडल से जो नाइट्रोजन मुक्त होती है उसका नाइट्रोजन के यौगिकों में बदलना, जैसे अमोनिया और अमोनियम, अमोनियम आयन में बदलना, ठीक है। तो नाइट्रोजन स्थिरीकरण का जो आंसर हो जाएगा वो पहला हो जाएगा वायुमंडल के नाइट्रोजन का नाइट्रोजन के यौगिकों में परिवर्तन। बात करता हूं मैं अमोनीकरण। अमोनीकरण का मतलब क्या होता है? अमोनिया का निर्माण। तो अमीनो अम्लों से अमोनिया का निर्माण, आपको सिर्फ एक ही ऑप्शन दिख रहा है अमोनिया के निर्माण के लिए, तो बी का क्या हो जाएगा, फर्स्ट। उसके बाद विनाइट्रीकरण का मतलब क्या होता है? जो नाइट्रेट और नाइट्राइट आयन बनते हैं, है ना, उनका वापस नाइट्रोजन में परिवर्तन क्या कहलाता है? विनाइट्रीकरण कहलाता है। नाइट्रेट का मुक्त नाइट्रोजन में परिवर्तन क्या कहलाता है? विनाइट्रीकरण। उसके बाद में नाइट्रीकरण का मतलब क्या होता है? नाइट्राइट और नाइट्रेट में बदलना नाइट्रीकरण कहलाता है। ये ऑप्शन नंबर मेरे हिसाब से ए का थर्ड, ए का थर्ड आपको किसमें दिख रहा है? बी और डी में। उसके बाद में अमोनीकरण बी का फर्स्ट, बी का फर्स्ट आपको दिख रहा है केवल बी के अंदर, अच्छा इधर भी दिख रहा है। फिर सी का फोर्थ, सी का फोर्थ इधर दिख रहा है। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब दोस्तों ये क्वेश्चन उसी को आ सकते हैं जिसने पूरा प्रोसेस पढ़ा हो, नाइट्रिफिकेशन पूरा नाइट्रोजन चक्र पढ़ा हो, वो दिखेगा तभी। दीक्षा जी आप अपनी वीडियो की क्वालिटी जो है वो बढ़ा लीजिए। ये मेरे पास मेरा फोन है और मुझे साफ दिख रहा है बिल्कुल, ठीक है। अगर मैं देखूं मेरे फोन को तो ये मैंने 360 पिक्सल पे इस फोन को कर रखा है और बिल्कुल साफ मुझे दिख रहा है, ठीक है। चलिए थोड़ा बड़ा करो, अच्छा और बड़ा कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको है ना और बड़ा कर देंगे। ये लीजिए, ये आपको बड़ा, ये बड़ा कर दिया, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो मैंने क्या बोला, ये क्वेश्चन उसी को आएगा जिसने नाइट्रोजन चक्र पढ़ा होगा।
नेक्स्ट 82 का ए है ना, 82 का ए हो चुका है, नहीं नहीं नहीं, 82 क्वेश्चन, ओके 82 क्वेश्चन यहाँ पे रहा, ये रहा, ये रहा। एक और प्रश्न है साइंस का, देखिए ये रहा, है ना, कोई छूट जाए तो आप देख लेना। गैल्वेनोमीटर एक ऐसा यंत्र है जो क्या करता है, देखिए गैल्वेनोमीटर परिपथ के अंदर विद्युत धारा का प्रवाह बताता है, यानी उसकी दिशा बताता है और उसकी प्रेजेंस को भी बताता है कि क्या इस परिपथ के अंदर विद्युत धारा उपस्थित है या नहीं है। तो गैल्वेनोमीटर बहुत अच्छे ऑप्शन दिए हैं इसमें। एक ऑप्शन ये भी है परिपथ में विद्युत धारा की दिशा को बताता है जो आपने देखा होगा, और एक है परिपथ में विद्युत धारा के प्रवाह और दिशा दोनों को बताता है। तो option number A is the correct answer. ये विद्युत धारा के प्रवाह को भी बताता है और दिशा को भी बताता है। चलिए 82 हो गया। उसके बाद में 92 है ना, 92 क्वेश्चन आपका है, 92 क्वेश्चन नंबर 92 आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 92 पे। ये क्वेश्चन नंबर आपका 92 आने वाला है, ये रहा, है ना। धातुओं की सक्रियता श्रेणी से प्रश्न दिया हुआ है, बहुत अच्छा प्रश्न है, जिसको सक्रियता श्रेणी याद होगी वो आसानी से कर पाएगा इस क्वेश्चन को। ये लो बड़ा कर देता हूं मैं और, है ना, सक्रियता श्रेणी से प्रश्न है। देखिए सबसे ऊपर कौन आएगा, तो सबसे फर्स्ट सक्रियता श्रेणी में आता है पोटेशियम। कौन होता है? पोटेशियम। पोटेशियम के बाद में कौन होगा? पोटेशियम के बाद में कैल्शियम, कैल्शियम के बाद में कौन होगा? जिंक, जिंक के बाद में कौन होगा? लेड, और लेड के बाद में कौन होगा? कॉपर। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका इसका हो जाएगा, देखिए देखें क्या होगा ऑप्शन 92 का सी। देखिए पहले नंबर पे पोटेशियम ये रहा, दूसरे नंबर पे कैल्शियम, फर्स्ट पे जिंक, पांचवें पे लेड और छठे पे जिंक। ये आपका आंसर हो गया। ऑप्शन नंबर जो था वो आपका C is the correct answer. 92 हो चुका है। 93 की बात करते हैं, 93 भी आपका विज्ञान से ही रिलेटेड प्रश्न है और विद्युत धारा से रिलेटेड प्रश्न है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, है ना, करंट से रिलेटेड। चलिए अगर मैं करंट की इस क्वेश्चन की बात करूं तो ये क्या दिया हुआ है, बल्ब दिया हुआ है, एक बल्ब की वोल्टेज दी हुई है, है ना, एक बल्ब की वोल्टेज दी हुई है और कितनी दी हुई है, 220 वोल्टेज। तो अगर मैं बल्ब की वोल्टेज की बात करूं, इस पे लिखा नहीं जाएगा सर, इस पे लिख सकते हैं, ओके। अगर मैं बल्ब की वोल्टेज की बात करूं 220 वोल्ट, है ना, और अगर मैं करंट की बात करूं, धारा कितनी है, तो धारा है 0.30 एम्पियर। और आपसे क्या पूछा है, शक्ति पूछी है। आप सभी को शक्ति का फॉर्मूला पता होगा, P बराबर होता है V into I, voltage into current, विभव इंटू धारा। विभव कितना है 220 वोल्ट और धारा कितनी है 0.30। अगर आप इन दोनों को गुणा करोगे तो आपका छियासठ वाट जो है वो क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा 66 वाट आपका क्या आ जाएगा आंसर। 93 के बाद में अगला जो प्रश्न आता है वो आता है आपका 98, क्या हो जाएगा 98। तो 98 क्वेश्चन ये रहा आपका, एक पर्यावरण से संबंधित क्वेश्चन है, आप आसानी से कर सकते हो इसको। क्वेश्चन है, हवा कई कारणों से प्रदूषित होती है। हवा हवा कई कारणों से प्रदूषित होती है, इनमें से कौन सा एक प्रत्यक्ष रूप से वायु प्रदूषण का कारण नहीं है? देखिए प्रत्यक्ष रूप से यानी डायरेक्ट रूप से वायु को कौन प्रदूषित नहीं करता है, है ना, वायु प्रत्यक्ष रूप से वायु प्रदूषण का कारण नहीं है, ये आपसे पूछा है। तो देखिए अगर मैं बात करूं प्रत्यक्ष रूप से वायु प्रदूषण का कारण नहीं है पूछा है, तो अगर बात की जाए प्रत्यक्ष रूप से वायु प्रदूषण के कारण नहीं है कि, तो जो ज्वालामुखी से निकलता धुआं है वो डायरेक्ट रूप से प्रदूषित नहीं करता, मतलब मानवीय क्रियाकलापों से प्रदूषित नहीं है। धूल भरी आंधी ये भी मानवीय क्रियाकलापों से प्रदूषित नहीं होता, तो आपका क्या हो जाएगा, है ना, मानवीय क्रियाकलापों से प्रदूषित नहीं होता। तो ये एक और जो दो है आपके, है ना, एक और दो दो है वो मानवीय रूप से अब अप्रत्यक्ष रूप से है, है ना, अप्रत्यक्ष रूप, प्रत्यक्ष रूप से कौन से हो जाएंगे आपके, ये हो जाएंगे एक तो घरेलू मलजल वाला जो अपन घरे, घरेलू जो अपशिष्ट जल निकालते हैं वो, एक कृषि अपशिष्ट जो होता है, एक लकड़ी और कोयले का जलना, ये भी इसी के अंदर है। तो तीन चार और पांच, तो ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, है ना, ऑप्शन नंबर सी, है ना, इस पे लिखा नहीं जा रहा तो आप मान लेना ऑप्शन नंबर सी इसका क्या है, करेक्ट आंसर। चलिए आगे मैं देखता हूं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 123 सीधा अब 123 पे है, है ना। एक तो ऐसे करना चाहिए था इन्हें कि साइंस के क्वेश्चन एक ही जगह देते, कंप्यूटर के क्वेश्चन एक ही जगह देते, पर इन्होंने भी बड़ा लफड़ा किया है। 123, ठीक है, अब तो आ गए। हाँ, एक महिला, अगला क्वेश्चन है, एक महिला अपने बुढ़ापे के कारण समाचार पत्र को अच्छी तरीके से नहीं पढ़ सकती है, है ना। क्वेश्चन नंबर 123 है, एक महिला बुढ़ापे के कारण अपने समाचार पत्र को सही तरीके से नहीं पढ़ सकती है, तो बताइए महिला को कौन सा दोष है? तो आप सभी को पता होना चाहिए बुढ़ापे के अंदर कौन सा दोष हो जाता है। बुढ़ापे के अंदर जरा दृष्टि दोष हो जाता है। कौन सा दोष हो जाता है? जरा दृष्टि दोष। तो क्वेश्चन नंबर 123 है कि महिला जो है बुढ़ापे के अंदर कौन सा दोष हो जाता है? महिला को जरा दृष्टि दोष हो जाता है। कौन सा दोष हो जाता है? जरा। तो क्वेश्चन नंबर क्या हो जाएगा आपके पास? ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, जरा दूरदर्शिता। कौन सा हो जाएगा? जरा दूरदर्शिता आपका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जरा दूरदर्शिता। ठीक, एक बार सर इसको सही कर दीजिए, ये हैंग हो चुका है मेरे हिसाब से, वापस ओपन कर दीजिए आप इसको।
चलिए आप जुड़े रहिए एक बार। क्वेश्चन था जरा दृष्टि दोष जो है, मतलब जरा दृष्टि दोष होता क्या है? जरा का अर्थ होता है दोस्तों बुढ़ापा। जरा का मतलब क्या होता है? बुढ़ापा। बुढ़ापे के अंदर व्यक्ति को निकट और दूर दोनों प्रकार के दोष हो जाते हैं और उसे ही क्या कहा। अगला 123 के बाद में 130वां क्वेश्चन है, है ना, 130, 130 क्वेश्चन है आपके पास। अगला क्वेश्चन जो आता है वो 130 नंबर का आता है और 130 क्वेश्चन क्या आता है आपके पास? 130 नंबर का जो प्रश्न है वो ये है, बीसीजी का टीका किस रोग में लगाया जाता है? किस रोग की रोकथाम के लिए बीसीजी का टीका लगाया जाता है? ये क्वेश्चन है आपके पास। बीसीजी का टीका किस रोग की रोकथाम के लिए लगाया जाता है? तो आपको पता होना चाहिए बीसीजी का जो टीका होता है वो किसके लिए लगाया जाता है? टीबी के लिए। किसके लिए लगाया जाता है? टीबी की रोकथाम के लिए। टीबी की रोकथाम के लिए किसका टीका लगाया जाता है? बीसीजी का टीका, ठीक है, ओके, है ना। तो बीसीजी का जो टीका है वो टीबी की रोकथाम के लिए क्या करा जाता है? लगाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है 135, है ना, 135 जो है वो क्वेश्चन है आपका 135, 135 क्वेश्चन है आपका, ये रहा। 135 क्या कह रहा है? ये रहा 135 प्रश्न। हम्म, एंटीबायोटिक से संबंधित प्रश्न है, प्रतिरक्षी से संबंधित। तो क्या कह रहा है एंटीबायोटिक से संबंधित क्वेश्चन? देखिए ध्यान से सुनिएगा, एंटीबायोटिक से संबंधित क्वेश्चन क्या कह रहा है? प्रतिरक्षी से संबंधित कौन सा सही नहीं है? तो प्रतिरक्षी ऐसे पदार्थ है जो रोग फैलाने वाले प्रतिजीवियों को मार देते हैं या उन्हें विकसित नहीं होने देते। बिल्कुल ये तो आपका सही आंसर है, है ना, ये तो करेक्ट है आपका, ये तो करेक्ट आंसर है। ये जीवाणुओं और विषाणुओं दोनों द्वारा हुए संक्रमण के उपचार में प्रभावी होते हैं। नहीं, एंटीबायोटिक सिर्फ और सिर्फ जीवाणुओं पे कार्य करते हैं, विषाणुओं पे कार्य नहीं करते, वायरल इंफेक्शंस पे ये काम नहीं करते, तो केवल और केवल जीवाणु वाला होगा, तो ये आपका रॉन्ग है। तीसरा, एरिथ्रोमाइसिन, पेनिसिलिन और क्रोसिन कुछ प्रतिरक्षकों के उदाहरण है। बिल्कुल नहीं, एनिसिलिन और एरिथ्रोमाइसिन है पर क्रोसिन आपका एंटीबॉडी नहीं है, एंटीबायोटिक्स नहीं है, तो यह भी आपका गलत आंसर हो जाएगा। प्रति अगला ऑप्शन है पेनिसिलिन जैसे प्रकार के प्रतिरक्षक जीवाणु की कोशिका भित्ति के संश्लेषण के प्रक्रमों को रोकने में शामिल होते हैं। नहीं, यह भी आपका क्या हो जाएगा, गलत आंसर हो जाएगा। <clears throat> नहीं, ये आपका सही है, है ना, पेनिसिलिन वाला सही है, तो ऑप्शन नंबर जो है आपका 2 और थर्ड है ना, ये गलत है आपके, बाकी फर्स्ट और फोर्थ सही है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट। ठीक है, 2 और 3 गलत है, बाकी फर्स्ट और थर्ड, फर्स्ट और फोर्थ क्या है, सही। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला 135 के बाद में 141। अगला क्वेश्चन जो विज्ञान का है वो 141 नंबर पे है। अपमार्जकों से यह प्रश्न पूछा गया है। अपमार्जक का प्रयोग कठोर जल के साथ भी किया जा सकता है, क्योंकि क्योंकि आपको पता अपमार्जक क्या होते हैं, साबुन सोडियम और पोटेशियम के वसीय लवण होते हैं और अपमार्जक सोडियम और पोटेशियम के सल्फोनिक लवण होते हैं जो कैल्शियम और मैग्नीशियम के साथ में अवक्षेप नहीं बनाते हैं, इसलिए वो कठोर जल के साथ भी क्या कर देंगे, अभिक्रिया कर देंगे। और आप हेडपंप वाले पानी से भी पानी धो सकते हो सरफ के साथ में, साबुन से नहीं धो सकते आप, ठीक है। तो क्या होता है, अपमार्जक सल्फोनिक अम्लों के सोडियम लवण या अमोनियम के क्लोराइड या ब्रोमाइड लवण होते हैं जो कठोर जल में उपस्थित कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन के साथ अवक्षेप नहीं बनाते। तो ये ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला 142 के बाद में आता है आपका एक सौ बयालीस नंबर का क्वेश्चन जो है वो आता है अब, the layer of atmosphere which contains 90% of ozone, यानी ओजोन परत 90% ओजोन परत किस परत में पाई जाती है? तो आप सभी को पता होना चाहिए समताप मंडल के अंदर। किसके अंदर पाई जाती है? समताप मंडल में स्ट्रेटोस्फीयर के अंदर ओजोन परत पाई जाती है। 142 के बाद में आपका दो क्वेश्चन और बचते हैं, एक बचता है 144 और एक बचता है 145। तो 144 प्रश्न क्या कह रहा है उसकी बात करते हैं अपन कि जो खतरे के सिग्नल होते हैं वो हमेशा लाल रंग के क्यों बनाए जाते हैं? आपने देखा होगा हर जो खतरे का सिग्नल होता है वो लाल रंग का होता है। ट्रेन आ रही होती तो जो आपके स्टेशन मास्टर होता है वो झंडा भी लाल रंग का पकड़ के खड़ा रहता है। क्यों? उसका कारण है प्रकाश का प्रकीर्णन। लाल रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे ज्यादा होती है, उसका प्रकीर्णन सबसे कम होता है और सबसे कम फैलता है, इसलिए दूर तक दिखाई देता है। ठीक है, अगर आप और किसी कलर का यूज करोगे तो दूर तक आपको दिखाई नहीं देगा। कारण है उसका लाल प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम होता है, तो लाल प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे क्या होता है, कम होता है। अगला क्वेश्चन है 149, लास्ट क्वेश्चन है आपका 149, और 149 क्या कह रहा है आपका, 149 कह रहा है आपको एक साइड दिए हुए घटनाएं उदाहरण और एक साइड उनकी क्या दी हुई है, घटनाएं। जैसे आपको दिया हुआ है देखिए 149 ये रहा, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य का लाल दिखाई देना, ये प्रकाश का प्रकीर्णन। जिस भी प्रकाश के अंदर जब भी रंग की बात हो तो प्रकीर्णन की घटना होगी, तो सूर्य का लाल रंग का दिखाई देना क्या हो जाएगा आपका प्रकाश का प्रकीर्णन। तारों की टिमटिमाहट अपवर्तन, ठीक है, अपवर्तन हो जाएगा। आकाश में इंद्रधनुष का निर्माण प्रकाश का वर्ण विक्षेपण या परिक्षेपण, और मरीचिका रेगिस्तान में पानी दिखाई देना ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा ए का फोर्थ, ए का फोर्थ नहीं, ए का सेकंड, ए का सेकंड हो गया और बी का हो जाएगा फोर्थ, ए का सेकंड बी का फोर्थ, ऑप्शन नंबर बी का फोर्थ दो में है, ए और बी दोनों में है। सी का आकाश में इंद्रधनुष का निर्माण, सी का फर्स्ट, ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए तो दोस्तों ये थे आपके विज्ञान के 25 प्रश्न जो एवरेज थे, एवरेज से ऊपर भी बोल सकते हो उनको, ऑन एन एवरेज प्रश्न थे। मेरे हिसाब से आपका सही गए होंगे सारे क्वेश्चन। अब आगे के लिए आपको मैथमेटिक्स का सॉल्यूशन जो है वो हमारे प्रिय किशोर सर कराएंगे, तो आप सभी लोग जुड़े रहिए और देखते रहिए इसे। लीजिए सर।
सभी बच्चों का Mahiya पाठशाला पर हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। पूरी एनर्जी के साथ में सभी बच्चे एक बार इस सेशन को शेयर कर दीजिएगा, ताकि जो आज का आपका Junior Accountant का पेपर है, यदि मैं पेपर की बात करूं, इस पूरे पेपर की पूर्ण एनालिसिस करें तो साथियों को मैं बताना चाहूँगा जो आपका पेपर है वो इतना मैथ का जो पेपर है वो इतना टिपिकल आपका पेपर नहीं था। मैं यदि दो तीन क्वेश्चनों को हटा दूं तो देखा जाए तो आपका बिल्कुल टेंथ लेवल का जो मैथ का जो पेपर होता नहीं होता उसके अकॉर्डिंग दिया गया था आपका पेपर। बहुत ही मैं कह सकता हूँ ईजी पेपर, यानी यदि मैं बात करूं कि आज तक जितने भी आपके पेपर हुए हैं और मैथ का यदि मैं लेवल चेक करूं दो हज़ार बीस से लेकर के अभी तक, तो उनमें सबसे कम लेवल का जो पेपर था वो आज वाला पेपर है जिसमें मैथ के क्वेश्चन आ रखे हैं। और शुरुआत आपकी जो हो रही है वो पहले क्वेश्चन से हो रही है। तो सभी साथी एक बार जो है आपका पहला क्वेश्चन उसके ऊपर अपन चलते हैं। पहला क्वेश्चन जो आपका इसमें देखो जो पहला क्वेश्चन है आपका पाई चार्ट का है, जो हमने आपको मैराथन क्लास करवाई थी। मैराथन क्लास में लगभग सात आठ क्वेश्चन आपको हूबहू इस पेपर में मिल जाएंगे। जो हमारी मैराथन क्लास थी उसको एक बार आप लोग देखोगे तो आपको हूबहू हमारे जो क्वेश्चन है वो उसमें आपको मिल जाएंगे। ये पहला क्वेश्चन है आपका, जिसमें ये क्या कह रहा है, इसमें कह रहे हैं ये आपके कि कौन से विद्यार्थी ने अंग्रेजी और गणित में अधिकतम औसत अंक प्राप्त किए, यानी आपको औसत अंक निकालना है। अब यहाँ पर विद्यार्थी क्या करते हैं कि सभी के नंबर ऐड करके इनको औसत अंक निकालते हैं ना, तो आपको क्या करना, दोनों विषयों में औसत अंक निकालने। तो मैं एक बार इसको जूम कर देता हूं ताकि आपको पेपर दिखने में कठिनाई ना हो। तो बात करें आपके पहले पेपर की, इसमें पूछा आपको कि गणित और अंग्रेजी में औसत अंक अधिकतम किस विद्यार्थी ने प्राप्त किए। यहाँ पर पांच विद्यार्थी आपको दिए हुए हैं। पहला विद्यार्थी है वो कितना अंक प्राप्त कर रहा है उसका आपको जो पाई चार्ट के माध्यम से दिखाया गया है। दूसरा विद्यार्थी कितना प्राप्त कर रहा है वो यहाँ पर आपका पाई चार्ट से दिखाया गया है। तो देखिए जो पहला क्वेश्चन है आपका इसमें क्या रहा है कि इनमें से कौन से विद्यार्थी में यदि एम विद्यार्थी की बात करूं, मैं यदि एम विद्यार्थी की बात करूंगा तो जो आपका एम विद्यार्थी है यहां पर देखिए जो पाई चार्ट के अंदर आपका जो एम विद्यार्थी है ये पाई चार्ट में देखो यहां पर आपको दिया हुआ है प्राप्तांक अंक दिया हुआ है, ठीक है ना। जो एम है वो आपका इंग्लिश में जो मार्क्स प्राप्त कर रहा है वो कितना कर रहा है। यदि मैं एम की बात करूं, यदि मैं एम की बात करूंगा तो एम जो कितना प्राप्त कर रहा है आपका इंग्लिश में कर रहा है आपका फोर्टी फाइव प्लस यदि मैं बात करूं किसकी, मैथ की, तो एम वो है वो मैथ में कितना करा, फोर्टी कर रहा है। तो इन दोनों का आपको एवरेज निकालना, तो दो का भाग लगा दो, कितने दो विषय हैं, ये हो गया आपका कितना 85, 85 को यदि आप दो से डिवाइड करते हो तो साथ ही इसका जो आंसर मिलेगा आपको कितना मिलेगा, ये हो जाएगा आपका बयालीस पॉइंट पाँच। अब मैं बात करूंगा एन वाले विद्यार्थी की, जो एन विद्यार्थी है वो कितना मार्क्स प्राप्त कर रहा है, तो एन प्राप्त करना है फोर्टी प्लस का फिफ्टी, तो फोर्टी और फिफ्टी दोनों को मैं ऐड करके इनका यदि मैं औसत निकालूंगा तो औसत कितना हो जाएगा साथियों आपका, ये हो जाएगा नाइनटीन हो गया फोर्टी फाइव। तो जो आपका एन है वो फोर्टी फाइव औसत प्राप्त कर रहा है। यदि मैं पी की बात करूंगा तो पी का औसत कितना हो जाएगा, तो पी का औसत होगा, देखिए पी जो प्राप्त कर रहा है वो क्या कर रहा है आपका फोर्टी फाइव नहीं फिफ्टी और फोर्टी के बीच में आ रहा है, तो ये अंग्रेजी में फोर्टी फाइव प्राप्त कर रहा है। प्लस मैं यदि बात करूं इसकी किसकी, मैथ की, तो मैथ में कितना फाइव करा है 40, तो ये हो जाएगा आपका कितना 80, ये हो जाएगा आपका 85। 85 को यदि आप डिवाइड करोगे तो ये भी कितना आएगा प्यारे बच्चों आपका 42 पॉइंट समथिंग आपका मिलेगा। तो इसी प्रकार आप इन सबका निकालोगे तो जो आपका हाईएस्ट है जिनका एवरेज मिलेगा वो किसका मिलेगा, आर स्टूडेंट का मिलेगा। जो आर दिया हुआ है ऑप्शन नंबर किसमें दिया हुआ आपका डी दिया हुआ है। तो पहला वाला जो क्वेश्चन था प्यारे साथियों उसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर कौन सा वाला, डी वाला होगा। अब मैं बात करूंगा सेकंड क्वेश्चन की। स्टार्टिंग के जो चार क्वेश्चन थे वो पाई चार्ट में से दिए गए हैं आपके, और जब मैंने आप लोगों को सॉल्यूशन करवाया था उसमें मैंने आपको पाई चार्ट के लगभग तीन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करवाई थी और मैंने कहा था हंड्रेड परसेंट इसमें से तीन या चार क्वेश्चन आपके आएंगे। तो पेपर के शुरुआत में ही आपको लगभग यहाँ चार क्वेश्चन दिए हुए हैं। सेकंड क्वेश्चन की बात करें तो सेकंड क्वेश्चन में ये क्या कह रहा है आपका, सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। सेकंड क्वेश्चन में ये कह रहे हैं, सेकंड क्वेश्चन को अपन देखते हैं एक बार। सेकंड क्वेश्चन में क्या कह रहा है देखिए, सेकंड क्वेश्चन आपका जो है वो कह रहा है कि तो 40 से जो अबव आ रहे हैं वो फिर साथियों वो आपके दो कैंडिडेट आ रहे हैं। तो जो आपका सेकंड वाला क्वेश्चन है तो सेकंड वाले क्वेश्चन का जो ऑप्शन दो किसमें दिया हुआ है, टू, जो कि ऑप्शन नंबर पहले में दिया हुआ है। तो सेकंड वाले का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका दो हो जाएगा। कितना हो जाएगा प्यारे विद्यार्थियों, दो हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर पहला वाला आपका करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन दो, कि कितने विद्यार्थियों ने चालीस से अधिक अंक प्राप्त किए तो वो कितने विद्यार्थी होंगे आपके, दो विद्यार्थी हो जाएंगे। मैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात कर रहा हूं, तो जो क्वेश्चन नंबर आपका थर्ड है, क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करें तो क्वेश्चन नंबर थर्ड के अंदर देखो जो है आपका ये कह रहा किसी किसी विद्यार्थी ने गणित और अंग्रेजी में अंकों का जो अनुपात है ये सर्वाधिक प्राप्त किया। आपको क्या करना है, जो उनके मार्क्स आ रखे हैं अंग्रेजी में और मैथमेटिक्स में उनके मार्क्स का आपको अनुपात निकालना है। यदि मैं बात करूं कि यहां पर सबसे पहले विद्यार्थी जो कि आपका एम है, तो एम ने कितने मार्क्स प्राप्त किए, तो एम ने अंग्रेजी में मार्क्स प्राप्त किए 45 और मैथ में किए 35। तो मैं 45 और 35 का यदि रेशियो निकालूंगा तो कितना हो जाएगा आपका 45 और 35 का मैं रेशियो निकाल लेता हूं ना। तो जो मैं बात करता हूं आपके एम की, तो एम का जो रेशियो आएगा मित्रों वो कितना आएगा आपका, एम का जो रेशियो आएगा, कुछ टेक्निकल इश्यूज आ रहे हैं अपने यहाँ पर, तो कोई नहीं, अपन इसको सोल्व करेंगे। सभी साथी एक बार लाइव जुड़े रहें, इस सेशन का आनंद ले। पूरा कंप्लीट जो है आपका सॉल्यूशन, आपको पूरे कंप्लीट सॉल्यूशन हम लोग यहाँ पर करवा रहे हैं, ठीक है ना। डायरेक्ट आंसर नहीं बताएंगे, एक बार कंप्लीट उस क्वेश्चन को सोल्व करके जो आपका एग्जैक्ट आंसर होगा और किस प्रकार से निकला, उसका तरीका क्या, वो सब कुछ विद सॉल्यूशन आप लोगों को बताएंगे, ताकि आप लोग प्रूफ के साथ में कह सकते हो कि आपका आंसर कितना सही हो रहा है और कितना आपका जो है गलत कहाँ पे हुआ, तो वो भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाएगा।
तो जो आपका थर्ड नंबर क्वेश्चन है उसमें यदि मैं बात करूं तो थर्ड वाले क्वेश्चन में आर स्टूडेंट का अधिक है या एन का अधिक है या क्यू का अधिक है या एम का अधिक है, तो मित्रों इसका जो आंसर होगा वो भी आर होगा, क्योंकि आर जो है वो आपका देखा जाए तो 45 मार्क्स तो प्राप्त कर रहा है अंग्रेजी में और 50 मार्क्स प्राप्त कर रहा है आपका मैथ में। तो 45 और 50 का जब आप रेशियो निकालोगे तो नाइन रेशियो टेन आएगा। कितना आएगा आपका? नाइन रेशियो टेन आएगा। और सर्वाधिक जो रेशियो है तो मित्रों वो किसका है आपका? आर का है। तो इसका भी जो सेकेंड वाला क्वेश्चन आपका थर्ड वाला क्वेश्चन है इसका भी करेक्ट आंसर आपका ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ कहना है सभी विद्यार्थियों द्वारा अंग्रेजी में प्राप्त कुल अंक कितने, तो आप क्या करोगे सभी विद्यार्थियों के अंग्रेजी वाले मार्क्स आप ऐड कर दोगे। तो मैं बात करता हूं एम, जो एम विद्यार्थी है वो अंग्रेजी में 45 मार्क्स प्राप्त कर रहा है। मैं बात करूंगा एन, जो एन है वो अंग्रेजी में 40 परसेंट यानी 40 नंबर आपका प्राप्त कर रहा है। जो पी है वो अंग्रेजी में 45 कर रहा है, जो क्यू है वो 30 कर रहा है और जो आर है वो आपका 45 कर रहा है। इन सभी नंबरों को यदि अंग्रेजी वालों को मैं क्या करूं ऐड कर दूं, तो ऐड करने पर साथियों जो अंग्रेजी में टोटल मार्क्स हैं आपके जो मिलेगा वो मिलेगा आपका 205 नंबर। तो 205 नंबर है सभी विद्यार्थियों ने अंग्रेजी में कुल प्राप्त किए, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें आपका सी में आ रहा, तो सी वाला आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों। कौन सा हो जाएगा आपका? सी वाला। तो स्टार्टिंग है चार क्वेश्चन, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, ये चारों आपके पाई चार्ट से संबंधित क्वेश्चन थे जिनका मैंने आपको यहाँ पर सॉल्यूशन बताया। इतना कोई टिपिकल पाई चार्ट आपको नहीं दिया गया था, जबकि जो अपने मैराथन क्लास चली थी आपकी उसमें मैंने जो पाई चार्ट के क्वेश्चन दिए थे वो इससे तो करीबन 10 गुना अच्छे लेवल के थे। तो देखा जाए तो पाई चार्ट के नाम पर मात्र एक फॉर्मेलिटी करके आपको एक छोटा सा क्वेश्चन रिप्रेजेंट कर दिया है। और इस क्वेश्चन को मुझे ये लगता है यदि एट्थ क्लास वाला बच्चा यदि उसको थोड़ा बहुत पाई चार्ट का नॉलेज है तो वो विद्यार्थी भी इसे क्वेश्चन को ईजी तरीके से सोल्व कर सकता है। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि जो विद्यार्थी ये पेपर देख आए हैं ये चार स्टार्टिंग वाले क्वेश्चन है उनके करेक्ट हुए होंगे। अब मैं बात करूंगा आपके नेक्स्ट क्वेश्चनों की। अब बात करते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चनों की। तो बच्चों नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, ये आपके जो एक क्वेश्चन है, मैं एक बार वापस टिक लगा देता हूं आपके। जो फर्स्ट वाला था उसमें आपका ऑप्शन नंबर डी था, सेकंड वाले में आपका ऑप्शन नंबर ए था। यदि मैं बात करूं थर्ड वाले की, तो थर्ड वाला है आपका, थर्ड वाले का क्या हो जाएगा बच्चों आपका, जो थर्ड वाला था ये रहा आपका थर्ड वाला, थर्ड वाले में आपका आर आएगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा आपका। जो फोर्थ वाला था, फोर्थ वाला में 205, ऑप्शन नंबर सी वाला करेक्ट होगा। अब मैं बात करूंगा जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है 40 और 20, 22 है ना, 20 और 22 की बात करेंगे, 20 और 22 नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे, 20 और 22 नंबर क्वेश्चन। तो ये रहे आपके सामने आपकी स्क्रीन के ऊपर क्वेश्चन नंबर 20। तो देखिए बच्चों बहुत ही ये आपका देखा जाए तो ये थोड़ा सा क्वेश्चन मुझे लेवल का लगा आपका, ये क्वेश्चन आपका लेवल का, ये क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका 20 वाला, ये कह रहा है कि यदि n प्राकृत संख्याओं का मध्य, मध्य का मतलब आप लोग समझते हो, मध्य की मैं बात करूं, समांतर मध्य की बात करूं, बिल्कुल बच्चों, अब मजा आ जाएगा आपको। स्क्रीन में कुछ टेक्निकल इश्यू था जो कि आपका हल हो गया है। सभी विद्यार्थी एक बार पूरी एनर्जी के साथ में कक्षा में लाइव जुड़ जाएगा और सेशन का आनंद लीजिएगा आप लोग। ये कहना एन प्रथम प्राकृत संख्याओं का जो आपका मध्य है वो कितना दिया हुआ, टू एन अपॉन थ्री दिया हुआ, तो एन का मान क्या होगा, एन का मान आपसे पूछा गया। मैं यदि बात करता हूं समांतर मध्य की, तो समांतर मध्य जो होता है वो हमेशा औसत के इक्वल होता है आपका। उसका मतलब होता है राशियों का योग बटा राशियों की संख्या। जिस विद्यार्थी ने औसत अच्छे से पढ़ रखा है वो विद्यार्थी समांतर मध्य को इजी तरीके से हल कर सकता है। तो इसका फॉर्मूला होता है राशियों का योग बटा राशियों की संख्या। अब यहाँ पर एन प्राकृत संख्या, तो एक बार आप लोग यहाँ जीरो चार तीन और दो यानी अधिकतम मान आपको दिया हुआ। जीरो तो वैसे ही आपका होना संभव नहीं है। क्यों संभव नहीं है? क्योंकि यदि राशियों का योग जीरो होगा और उसमें आप किसका भाग दोगे, जीरो के, तो जब जीरो में जीरो का भाग देते हो तो आपका इन्फिनिटी प्राप्त होता है, जबकि आपका मध्य कितना दिया हुआ, टू एन अपॉन थ्री दिया हुआ, तो जीरो तो आपका होना पॉसिबल है नहीं है। आप लोगों ने मान लिया कि वो चार संख्या हो सकती है, तो प्रथम संख्या हो गई आपकी फर्स्ट, फिर हो गई सेकंड, फिर हो गई थर्ड, फिर हो गई फोर्थ। चारों को जोड़ करके यदि आप चार का भाग लगाओगे तो उनका मध्य निकल जाता है, उनका औसत निकल जाता है। इनका योग कितना हो गया, इनका योग हो गया आपका दस, दस बटा चार, ये हो जाएगा आपका कितना, पांच बटा दो। अब यदि वही एन का मान, क्योंकि एन का मान मैंने यहाँ पर चार लिया, यदि मैं चार पुटअप कर दूंगा तो कितना हो जाएगा, आठ बटा तीन, तो आठ बटा जो तीन है वो पांच बटा दो के इक्वल नहीं आ रहा, इसका मतलब आपका क्या नहीं हो सकता, चार भी नहीं हो सकता। अब मैं लूंगा तीन, यदि राशियों की संख्या तीन है, एक प्लस की दो प्लस की तीन, तो अपॉन में भाग भी किसका दूंगा मैं, तीन का दूंगा। इनका योग कितना हो गया, छह हो गया, छह में यदि मैं तीन का भाग दूंगा तो मुझे तीन प्राप्त होगा। तो आपने एन का जो मान लिया था वो क्या लिया था, आपने तीन लिया था, वही एन का मान यहाँ पुटअप कर दीजिए। तो तीन यहाँ पुटअप करूंगा तो टू थ्री अपॉन में थ्री कैंसिल हो गया, तो टू आ रहा कि नहीं आ रहा है, इसका मतलब आपका जो एन का मान है वो करेक्ट क्या हो जाएगा आपका तीन हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें दिया हुआ आपका, ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। अब मित्रों अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की, क्योंकि जो आपका ये पेपर है इस बार वाला, इसमें मैथ के क्वेश्चन बीच बीच में दे रखे हैं, आपके कंटिन्यू क्वेश्चन दिए हुए नहीं है। पहला क्वेश्चन ट्वेंटी वाला हो गया, उसके बाद में आपका ट्वेंटी टू हो गया। किसी कक्षा में लड़कियों की और लड़कों की संख्या का अनुपात दिया हुआ चौबीस अनुपात सोलह, ये आपका अनुपात है। कक्षा में लड़कियों की प्रतिशत संख्या क्या होगी, आपको प्रतिशत संख्या निकालनी है, जिसका मान ज्ञात करना होता है वो हमेशा जो राशि ऊपर आती है, जहां से मान ज्ञात करना वो आपका नीचे आएगी। कक्षा में कुल विद्यार्थियों में से लड़कियों की संख्या आप लोगों से पूछी गई है, तो लड़कियों का जो अनुपात है वो कितना आपका चौबीस है। अब देखिए कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी है, तो दोनों का अनुपात क्या हो जाएगा आपका जुड़ जाएगा, तभी तो इनका योग होगा, तो ये कुल निकलेगा। तो चौबीस और सोलह कितना हो गया मित्रों, ये हो गया आपका चालीस। अब आपको परसेंटेज में ज्ञात करना है तो हंड्रेड से इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, चार का भाग इसमें चला गया छह बार, छह को आपने दस से गुणा किया तो सिक्सटी परसेंट, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें दिया हुआ आपका डी में दिया हुआ, तो डी वाला आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू के बाद में आ जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव वाला ना। अगले क्वेश्चन की बात करें तो ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है आपका, तो ट्वेंटी फाइव में क्या कह रहे हैं ये, 25 में कह रहे हैं कि रूट का दो और रूट के सात के बीच में परिमेय संख्या फाइंड आउट करनी है। परिमेय संख्या मैंने जब आपको मैराथन क्लास करवाई थी उसमें मैंने स्पष्ट तरीके से आपको समझाया था कि जो परिमेय संख्या क्या होती है, संख्या कितने प्रकार की होती है। मूलतः संख्या दो प्रकार की होती है, वास्तविक संख्या और आपकी काल्पनिक संख्या। वास्तविक संख्या दो परि दो प्रकार की होती है, परिमेय और अपरिमेय संख्या। तो यहाँ बात कर रहा हूं मैं आपके अपरिमेय, यानी ये तो दोनों अपरिमेय दी हुई है और पूछ रहा आपको परिमेय के बारे में। तो जो संख्या p upon Q के रूप में लिखी जा सकती है वो आपकी परिमेय संख्या कहलाती है, और जो संख्या p upon Q के रूप में नहीं लिखी जा सकती वो आपकी अपरिमेय संख्या कहलाती है। तो जो संख्या रूट में आती है वो हमेशा आपकी अपरिमेय संख्या होती है। कौन सी होती है आपकी अपरिमेय संख्या। तो यहाँ पर आपको दो अपरिमेय संख्या दी गई है। क्या दी गई आपको? अपरिमेय संख्या, और पूछा गया आपको परिमेय संख्याओं के बारे में। तो रूट दो का जो मान होता है वो होता है एक पॉइंट चार, और रूट सात का जो मान होता है वो होता है दो पॉइंट आपका छः के अप्रोक्स होता है। तो इन दोनों के बीच में देखो ये नहीं हो सकती, ये नहीं हो सकती। अब इन दोनों के बीच में जो मान आ रहा है आपका वो करेक्ट जो मान आएगा बच्चों को कौन सा आएगा, बी वाला आएगा। पॉइंट हटाने के बाद में आपके तीन जीरो लग जाएंगे, तो ये संख्या परिमेय संख्या में कन्वर्ट हो गई आपकी। तो आपको हो गए पच्चीस का जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका, बी वाला हो जाएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थर्टी सेवन वाला। तो देखिए बच्चों थर्टी सेवन जो क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन ये रहा आपके सामने आपकी स्क्रीन के ऊपर क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। अब देखिए बच्चों इसमें क्या कर रखा है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा मैं कह सकता हूँ थोड़ा सा लेवल का इसलिए लग रहा है क्योंकि एक ही क्वेश्चन में करीबन चार पार्ट दे दिए, तो इसको करने के लिए बच्चों को थोड़ा बहुत जो मैथ का जो समय होता है, समय सारणी का कोई क्वेश्चन आपका अच्छा लेवल का दिया गया आपका। अब ये कह रहा है एक बट्टा पाँच, एक बट्टा पाँच की घात यहाँ पर मैं क्या ले लूँ कि इसका मान zero point zero zero eight हो जाए। तो देखो बच्चों जी मैं एक पॉइंट पाँच की बात करूँ तो क्या करना आप लोगों को, अब यहाँ अपॉन में आपका ये आ रहा है फाइव आ रहा, तो आप क्या करोगे यहाँ एक बट्टा पाँच को यदि मैं ऊपर भी दो से गुणा कर दूं, नीचे भी दो से गुणा कर दूं, तो ये हो जाएगा आपका दो बट्टा दस। मान में क्या लूंगा तो मैं एक्स का मान ले लूंगा एक, तो यहाँ एक्स का मान एक इसमें आ रहा है आपका थर्ड वाले में आ रहा है, तो पहले वाले का थर्ड वाला करेक्ट हो जाएगा बच्चों। अब मैं बात करूंगा कि x की पावर चार बराबर इक्यासी, तो हमेशा तीन की घात चार का मान इक्यासी होता है, तो ये कहना है x का मान क्या होगा यहाँ पर, तो x का मान तीन होगा, ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ आपका। तो सेकंड वाले के लिए हो जाएगा आपका बी वाला। दो की घात यहाँ इसका जो आधार है जो बेस है आपका वो दो है, दो की घात छप्पन कब हो सकता है, जब दो की घात आठ होती है तो उसका मान छप्पन होता है। तो यहाँ नौ में से मैं एक कम कर हो जाएगा आपका आठ, दो की घात आठ का मान कितना होता है टू फिफ्टी सिक्स होता है। तो एक्स का मान क्या आना चाहिए आपका नौ आना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर किसमें आ रहा है, फोर्थ वाले में आ रहा है। डी वाले की बात करूं मैं तो डी वाला किसके साथ में जाएगा आपका, इसके साथ में जाएगा सेकंड वाले के साथ में। तो ये कौन से ऑप्शन में दिया हुआ, तो आप देखोगे तो ये कौन से ऑप्शन में आ रहा है, यानी जो पहला वाला है वो ज़्यादा थर्ड वाले के साथ में, पहला गया थर्ड वाले के साथ में, तो पहला बी में नहीं आ रहा, बाकी किस में आ रहा है आपका, बाकी आपका ए में आ रहा है, बी में आ रहा है और सी में आ रहा है। तो बच्चों जो इसका करेक्ट जो आंसर होगा आपका वो क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपका पहले वाले में आपका आएगा सी, तो पहले वाले में सी इसमें भी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है। उसके बाद में जो सेकंड वाला है उस सेकंड वाले के लिए जाएगा आपका फर्स्ट, तो सेकंड वाले के लिए बी में जाएगा फर्स्ट, इसमें भी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है। उसके बाद में थर्ड वाला उसमें जाएगा आपका फोर्थ, तो थर्ड वाला का फोर्थ किसमें जा रहा है, सी में, तो ऑप्शन नंबर सी वाला आपका करेक्ट हो जाएगा बच्चों। कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी वाला आपका करेक्ट हो जाएगा। तो पच्चीसवें का जो थर्टी सेवन का जो आंसर हो गया वो कितना हो गया बच्चों, सी हो गया आपका। अब मैं बात करूंगा नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि है आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टी। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी की। जो फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है आपका, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, क्वेश्चन नंबर fifty की बात करें तो क्वेश्चन नंबर जो फिफ्टी आपका वो क्या कह रहा है बच्चों, वो ये कह रहा है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वाला, फिफ्टी वाला क्या कह रहा है आपका, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी में ये कह रहा है अपने को क्या फाइंड आउट करना है इसके अंदर, इसमें करना है आपको कि पंद्रह वुमेन यानी पंद्रह महिला औरतें या तीस लड़कियां किसी कार्य को अठारह दिन में करते हैं और उसमें वो दो सौ सत्तर सूट बनाकर सिलकर तैयार कर लेती है। तो औरतें, दस औरतें और बीस लड़कियां अठारह दिन में, दस औरतें और बीस लड़कियां अठारह दिन में, अठारह दिन में कितने सूट सिल लेगी ये आप लोगों से पूछा गया है। यानी कह रहा है कितने जो लड़कियां वो ये कार्य कर लेगी आपके, इसकी बात करते हो। तो देखो पहले पंद्रह तो औरतें हैं, या यहाँ पर लगा हुआ या, या का मतलब होता है या तो ये ग्रुप कार्य करेगा या फिर आपका ये ग्रुप कार्य करेगा। ये सभी मिलकर अठारह दिन में कार्य कर रहे हैं और कितने सूट सिल लेते हैं, दो सौ सत्तर। तो देखो यहाँ पर क्या करना है, यहाँ जहाँ पर पंद्रह वुमेन जो कार्य करती हैं उतना ही कार्य है वो थर्टी गर्ल्स कार्य कर लेती है। तो पंद्रह जो महिला वो क्या होगी, तीस लड़कियों के बराबर। तो एक महिला किसके बराबर हो जाएगी, दो लड़कियों के बराबर हो जाएगी, दो गर्ल्स के बराबर हो जाएगी आपके। तो यहाँ पर लड़कियों में और महिलाओं का जो आपका वर्क का जो कैपेसिटी का रेशियो वो आप लोगों ने निकाली है यहाँ पर। अब मैं बात करूंगा तो ये आपके या तो इस ग्रुप को लो या आप ये इस ग्रुप को लो। तो अपन बात करेंगे तीस लड़कियां, जो तीस लड़कियां हैं वो अठारह दिन कार्य करके कितना कार्य, जो भी कार्य करते हैं हमेशा वो अपॉन में आएगा, यानी कितने लोग कितने दिन कितना घंटे कार्य करते हैं, जिसको अपन बोलते हैं क्या, डब्ल्यू एच, ठीक है ना, या M T H upon W, M T H upon में डब्ल्यू, कितने व्यक्ति कितने दिन कितने घंटे और कितना कार्य करते हैं हमेशा अपॉन में आएगा। बराबर में दूसरा ग्रुप कितने दिन कितने घंटे कार्य करते हैं और कितना कार्य करते हैं वो आपका अपॉन में आएगा। तो ये होता है एम टी एच अपॉन में W equal M T H upon में डब्ल्यू होता है आपका। तो एम का मतलब हो गया नंबर ऑफ आपके पर्सन, यहाँ तीस लड़कियां हैं, अठारह दिन कार्य करते हैं, घंटे की संख्या दी हुई नहीं है, कितने कार्य करते हैं, दो सौ सत्तर कार्य करते हैं। तो ये कह रहा है यही कार्य कितने दिनों कराना, दस दस औरतें, और का मतलब होता है प्लस बीस लड़कियां एक साथ में कार्य करेगी। तो आपको पता कि दस औरतें हैं ना, यानी एक औरत दो लड़कियों के बराबर है, तो दस औरतें हो जाएगी बीस लड़कियों के बराबर, तो बीस प्लस की बीस लड़कियां कितनी हो गई, चालीस लड़कियां, और ये आपके कार्य करेगी अट्ठारह दिन, और ये कितना कार्य करेगी ये आपसे पूछा गया है। तो अट्ठारह से अट्ठारह हो गया आपका कैंसिल, ये जीरो से जीरो गया आपका, तीन का भाग इसमें चला गया नौ बार, तो यहाँ बच गया आपका एक बट्टा नौ, और इधर आ गया कितना आपका बराबर में, ये आ गया आपका चालीस बट्टे डब्ल्यू, नहीं वर्ग आ गया, वर्ग को इधर भेजिए आप, आप तो वर्ग का मान कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा डब्ल्यू इक्वल आ जाएगा तीन सौ नौ चौक छत्तीस तीन सौ साठ, यानी तीन सौ साठ जो सूट है वो सिल के तैयार कर लेगी, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें दिया हुआ आपका, ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ, तो सी वाला आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आ, सभी विद्यार्थी एक बार कमेंट करके जो क्वेश्चन आप लोगों से हल हो रहे हैं उनका वन बाय वन करके आप लोग आंसर दीजिए, कमेंट कीजिए, ताकि आप लोगों को पता लगे कि आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट हो रहे हैं। अब मैं बात करूंगा नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि आपका 54 नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 54, 54 क्वेश्चन की बात करें तो इसमें ये कह रहे हैं आपके, अब देखो ये तो बिल्कुल ये देखा जाए तो आपके बच्चों वाला क्वेश्चन है। अब इसमें क्या मैं आपको प्रैक्टिस कराऊंगा, क्या सोल्व कराऊंगा, ये कह रहा है ग्यारह सौ अंठानवे को ग्यारह सौ अंठानवे से गुणा कर दीजिए। तो नॉर्मल गुणा वाला क्वेश्चन पूछा गया है, जो कि थर्ड फोर्थ स्टैंडर्ड का बच्चा भी इस क्वेश्चन को हल कर सकता है। तो दोनों को गुणा करने पर ऑप्शन नंबर डी वाला आपका करेक्ट हो जाएगा। इसमें समझने लायक कोई चीज आपकी है भी नहीं। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट की। क्वेश्चन नंबर जो फिफ्टी एट है आपका, ये कहना कि यहाँ पर कुछ वैल्यूज दी हुई है, ठीक है ना, और इसमें कह रहा है कि परिमेय संख्याओं का योग बताना। क्या करना आपको कि रेशनल यानी sum of the rational number from the, जो आपको कोई नंबर दिए हुए उनको है ना, तो उनमें रेशनल नंबर, रेशनल नंबर का मतलब होता है जो संख्या पी अपॉन क्यू के रूप में रिप्रेजेंट की जा सकती है, यानी वो रूट में नहीं होनी चाहिए। तो ये संख्या रूट में है लेकिन रूट से बाहर नहीं आ सकती, तो हो गई आपकी क्या ए परिमेय, ये भी हो गई आपकी ए परिमेय, ये वाली परिमेय है क्योंकि इसका मान होता है पंद्रह। पंद्रह में आप क्या जोड़ दोगे, zero point three seven nine six जोड़ दीजिए, तो क्या हो जाएगा आपका पंद्रह पॉइंट थ्री सेवन सिक्स nine. तो ऑप्शन नंबर कौन सा वाला हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर पहला वाला इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आपके फिफ्टी एट, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट आपका हो गया, तो उसके बाद में हो गया sixty five, question number sixty five. तो बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव ये रहा आपके सामने। अब देखिए ये क्वेश्चन को भी थोड़ा अच्छा मानता हूं मैं, क्योंकि यहाँ पर आपको ब्याज वाले करीबन तीन चार पॉइंट और क्रय मूल्य विक्रय मूल्य के बारे में समझाया गया आपको। यहाँ चार पॉइंट दिए गए, पूछा गया इनमें से कौन सा पॉइंट सही है और कौन सा पॉइंट आपका गलत है। सही कथनों की पहचान आप लोगों को करनी है। यहाँ पर पहला कह रहा है कि दो सौ रुपये वस्तु है कोई आपकी दो सौ रुपये की, जिसपे पच्चीस परसेंट की हानि होती है, हानि पर बेचने पर उसका विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा दो सौ पचास, यानी दो सौ रुपये की वस्तु है, जब हानि बेचोगे तो हंड्रेड यानी हमेशा क्रय मूल्य सौ परसेंट के बराबर होता है, पच्चीस परसेंट हानि पर बेचोगे आप लोग तो वस्तु कितने में जाएगी आपकी सेवेंटी फाइव परसेंट में जाएगी। तो दो सौ का क्या निकालोगे सेवेंटी फाइव परसेंट, तो वो वस्तु कितने में चल गई आपके वन फिफ्टी में, जबकि यह कह रहा कि वो ढाई सौ में जाएगी आपके, तो पहला वाला क्या हो गया आपका गलत हो गया।
सेकंड वाले मैं कथन की बात करूं तो ये कहना आपका यदि क्रय मूल्य छप्पन पॉइंट पच्चीस और लाभ आपका बीस परसेंट है तो ये कह रहा है इसका विक्रय मूल्य इतना हो जाएगा। तो आप क्या करोगे, छप्पन पॉइंट पच्चीस का एक सौ बीस परसेंट निकालो, क्योंकि लाभ हमेशा क्रय मूल्य में जुड़ता है, तो आपकी जो वैल्यू आएगी वो सिक्सटी सेवन पॉइंट फिफ्टी आएगी, यानी सेकंड वाला जो है आपका बिल्कुल करेक्ट है, कथन हो जाएगा आपका, ये सही है। तीसरा कह रहा है यदि क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का छियानवे परसेंट है, अब ये तो ये कह रहा है कि चार परसेंट का लाभ होगा। यहाँ पर अधिकतर विद्यार्थी क्या करते हैं, इसको गलत कर देते हैं, क्योंकि ये कहना है कि सर छियानवे है तो चार परसेंट का लाभ हो रहा है, बिल्कुल नहीं हो रहा है, ये गलत हो जाएगा आपका। क्यों हो जाएगा, क्योंकि विक्रय मूल्य का, तो आपने विक्रय मूल्य को हंड्रेड माना तो क्रय मूल्य हो गया आपका चार परसेंट कम, तो हो जाएगा छियानवे। अब आपको लाभ तो चार का हुआ, लेकिन किस पे हुआ, छियानवे पे हुआ। आप इसका भी परसेंटेज निकालोगे तो ये आएगा आपका कितना, चार का भाग हो गया चौबीस बार चला गया आपका, फिर चार का भाग इसमें गया पच्चीस बार, इसमें गया आपका छः बार, तो पच्चीस बटा छः निकालोगे आप लोग तो ये आपके चार पॉइंट कुछ समथिंग आएगा, एग्जैक्ट चार परसेंट नहीं आएगा। तो थर्ड वाला भी क्या हो जाएगा आपका गलत। ये कहना जो क्रय मूल्य होता है वो हंड्रेड अपॉन में हंड्रेड प्लस का लाभ जो भी परसेंटेज में दिया हुआ है इसको विक्रय मूल्य से गुणा करोगे तो मिल जाएगा। ये सीधा फॉर्मूला है आपका। तो फोर्थ वाला भी करेक्ट है आपका, तो इसमें कथन सेकंड वाला और फोर्थ वाला करेक्ट आ रहा है, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें दिया हुआ आपका, बी में दिया हुआ, केवल सेकंड और फोर्थ वाला, तो बी वाला ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब मैं बात करूंगा क्वेश्चन नंबर आपका 66, इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है 66। ये क्या कह रहा है आपको, अब देखो यहाँ पर ये दिया हुआ आंकड़ों का मध्य ज्ञात कीजिए। ये सेम क्वेश्चन मैंने ऐसा आपको प्रैक्टिस में करवाया था, जब आपको मैराथन क्लास मैंने करवाई थी उसमें सेम क्वेश्चन आपको दिया था कि जब भी आंकड़ों की मध्यिका ज्ञात करनी होती है तो सबसे पहले आंकड़ों को आपको आरोही क्रम में लिखना होता है। किसमें लिखना होता है आपको, आरोही क्रम में। अब आप आंकड़ों को आरोही क्रम में लिखो, आरोही क्रम में लिखने के बाद में देखना है कि आंकड़ों का जो कुल एन का मान है वो सम आ रहा है या विषम आ रहा है, ये आप लोगों को देखना है कि सम है या फिर आपका विषम है। तो आप आंकड़े इनको आरोही आरोही क्रम हो गया, छोटे से बड़े क्रम की ओर आपको चलना है। तो पहला जो आंकड़ा आपका आ रहा है वो कितना आ रहा है, पहला आपका आ रहा है वो हो गया आपका दो, दो के बाद में कितना आना आपका, उसके बाद में हो जाएगा आपका दो के बाद में आ गया तीन, तीन के बाद में आपका आ गया फिर क्या चार, चार के बाद में आपका आ गया यहाँ पर छः दो बार आ रहा तो छः और छः, उसके बाद में सात भी आपका दो बार आ रहा, सात और सात, सात के बाद में जो आपका आ रहा वो आ गया आठ, आठ के बाद में आपका आ गया नौ, और नौ के बाद में आपका आ रहा है दस, दस के बाद में आपका आ रहा है बारह। तो कुल आंकड़े कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और ग्यारह। एन का मान आ रहा है आपका ग्यारह, जो कि विषम संख्या है, और जब विषम संख्या होता है तो उसका मध्यिका का मान ज्ञात कर सकते हो, वहां पर एन का मान ज्ञात करना होता है। अब मैं बात करूंगा नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि आपका सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है।
79 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो आप साथियों खुद देख सकते हो पेपर का जो लेवल है वो बहुत ही इजी लेवल है। मैं एक दो क्वेश्चनों को यदि हटा दूं तो ये पूरा का पूरा जो पेपर है वो एट्थ टू नाइन्थ क्लास के जो बच्चों का जो लेवल होता है उसके अकॉर्डिंग आपको ये क्वेश्चन दिए गए हैं। यहाँ पर मैं बात करूंगा 79 नंबर क्वेश्चन की। ये कह रहा है कि दस हजार रुपये की राशि पर दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का जो अंतर है वो कितना दिया हुआ है, चार सौ रुपये दिया हुआ है। तो ब्याज की दर कितनी होगी, तो ये हो जाएगी प्यारे साथियों कितनी, ट्वेंटी परसेंट। नॉर्मल क्वेश्चन है आपका ये, क्योंकि जब ब्याज का आपको अंतर दिया हुआ होता है तो आप किस प्रकार से फाइंड आउट कर सकते हो, सिंपल होता है। या तो आप साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज निकाल के भी ज्ञात कर सकते हो, या फिर मैंने आपको बता रखा आर स्क्वायर अपॉन में हंड्रेड के माध्यम से वो जो ब्याज का अंतर वाला होता है उसे निकालोगे आप लोग तो जो आपका आंसर है, क्यों इसके बराबर क्या आएगा विद्यार्थी आपके चार सौ आ जाएगा, यानी are percent is equal to आ जाएगा चार सौ। तो जो आर का मान है, आर का मान कितना हो जाएगा आपका, आर का मान हो जाएगा आपका ट्वेंटी परसेंट, क्योंकि आर स्क्वायर बराबर चार सौ परसेंट होता तो आर का मान कितना आ जाएगा twenty percent. Option number B वाला आपका करेक्ट आंसर होगा। अब मैं बात करूंगा क्वेश्चन नंबर आपका एट्टी फाइव नंबर है, क्वेश्चन नंबर आपका एट्टी फाइव, एट्टी फाइव क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, क्वेश्चन नंबर एट्टी फाइव ये आ गया। अब देखो बच्चों ये आपका देखा जाए तो घातांक और करने वाला क्वेश्चन है, बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है आपका। ये कह रहा है जीरो पॉइंट फोर यानी zero point zero four, zero point zero four की पावर वो भी दे रखी है आपको माइनस में, किसमें दे रखी है आपको, माइनस में दे रखी है। जीरो पॉइंट जीरो फोर की पावर क्या दे रखी है आपको, माइनस में दे रखी है। तो जब आपको पावर माइनस में दी हुई होती है तो अपन क्या करते हैं, उस पावर को या तो प्लस में कर लो आप लोग, तो क्या करना होगा कि नंबर को आपको रिवर्स में लिखना होगा। क्या लिखना होगा आपको, नंबर को रिवर्स में लिखना होगा। तो यहाँ कह रहा है कि जीरो पॉइंट जीरो फोर की पावर माइनस की टू पॉइंट फाइव, तो सबसे पहले क्या करना है आपको, पावर में भी पॉइंट को हटाना है और उस नंबर में भी आपको पॉइंट को हटाना है। तो ये हो जाएगा आपका क्या, फोर अपॉन में हंड्रेड, फोर अपॉन में हंड्रेड, और पावर आ जाएगी आपकी माइनस की पच्चीस बट्टा दस। क्या आ जाएगी आपकी पच्चीस बट्टा दस, दोनों को आप काटोगे तो ये हो जाएगा आपका कितना, एक बट्टा पच्चीस, और पावर हो जाएगी पाँच बट्टा दो। अब क्या करोगे आप, नंबर को क्या करना है आपको, नंबर को रिवर्स में लिखना है, क्योंकि जब भी पावर आपकी माइनस में आती है पॉइंट को हटाऊंगा तो अपॉन में क्या आ गया आपका हंड्रेड आ गया, अपॉन में आपका आ जाएगा हंड्रेड, पॉइंट को हटाने पर अपॉन में आपका आएगा हंड्रेड, क्या आ जाएगा आपका हंड्रेड, पॉइंट को हटाने पर क्या आएगा आपका अपॉन में हंड्रेड। फिर आप इसका भी पॉइंट हटाओगे तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा आपका टेन आ जाएगा। फिर जब भी पावर को, जब आपको पावर को क्या करना हो, साइन आपका चेंज करना हो, क्योंकि जब भी संख्या की पावर माइनस में होती है उसको उल्टा कर दो प्लस में हो जाएगी आपके। या फिर आप लोग कह सकते हो कि इस नंबर को मैं जब चेंज करूंगा तो पावर किसमें आ जाएगी आपके प्लस में, कब, जब इसको मैं क्या कर दूंगा रिवर्स कर दूंगा, उल्टा कर दूंगा आपका, ठीक है ना।
तो ये नंबर क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा पच्चीस बट्टा एक की पावर आ जाएगी आपके पाँच बट्टा दो, पच्चीस का मतलब हो गया पाँच की पावर दो की मान हो गया पाँच बट्टा दो, तो काटने में हो जाएगी पाँच की पावर पाँच, और पाँच की पावर पाँच का मान होता है इकतीस सौ पच्चीस। कितना होता है बच्चों, इकतीस सौ पच्चीस। तो ऑप्शन वाला ए जो है वो करेक्ट आंसर होगा। कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर ए वाला। अब मैं बात करूंगा नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है वो दिया हुआ है आपका 85 के बाद में 101 क्वेश्चन नंबर आपका जो 101 है, मैं इसकी बात कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर जो 101 है बच्चों, ये क्या कह रहा है आपको, तो देखिए आप लोग पेपर का लेवल आप लोग खुद चेक कर लीजिएगा एक बार कि लेवल कितना इजी आप लोगों का है, बहुत इजी लेवल है। अब देखो क्वेश्चन नंबर जो 101 है, क्वेश्चन नंबर जो आपका कौन सा है 101, वो क्या कह रहा है आपका, क्वेश्चन नंबर जो 101 है वो ये कह रहा है, वो कह रहा कि दो पॉइंटों वाली संख्या 1.14 जो है 3.8 का कितने प्रतिशत है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ना, ये बच्चों वाला क्वेश्चन हो गया आपका, यानी 1.14 है वो 3.8 का कितने परसेंट होगा आपका। तो ये आप कह सकते हो कि बहुत सिंपल क्वेश्चन हो गया आपका। तो 1.14 को तो आपको ऊपर लिखना है, 1.14 को आप ऊपर लिखोगे, अपॉन में क्या आएगा आपका 3.8 आ जाएगा, और इसको आप किससे मल्टीप्लाई करोगे, 100 से मल्टीप्लाई करोगे, तो जो इसका करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा 30%। कितना हो जाएगा बच्चों, 30%। ऑप्शन नंबर ए वाला करेक्ट हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर जो आपका है 101 का वो 1 वाला होगा 30% बच्चों, कितना हो जाएगा आपका 30%। अब मैं बात करूंगा नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो आपका 110 नंबर का है, कौन सा है 110वां क्वेश्चन। तो ये ना पेपर का 110वां क्वेश्चन। अब देखो बच्चों यहाँ पर क्या कर रखा है कि इन्होंने 110वें क्वेश्चन को, यानी किलोमीटर प्रति घंटे की चाल को मीटर प्रति मिनट में चेंज करना या मीटर प्रति सेकंड में चेंज करने का जो प्रोसेस है वो आप लोगों से पूछा गया। तो जब भी किसी किलोमीटर प्रति घंटे की चाल को मीटर प्रति सेकंड में चेंज करते हो तो आप उस चाल को पांच बटा उस चाल को पांच बटा अठारह से क्या कर दोगे आप लोग, मल्टीप्लाई कर दोगे, तो जो किलोमीटर प्रति घंटे की चाल है वो मीटर प्रति सेकंड में आपकी कन्वर्ट हो जाएगी। तो जितने भी आपको नंबर दिए हुए हैं, पहला दिया हुआ है कि आपका क्या है छह किलोमीटर प्रति घंटा, इसको आप पाँच बटा अठारह से गुणा कीजिए। फिर दिया हुआ आपको बीस किलोमीटर प्रति घंटा, तो इसको भी पाँच बटा अठारह से गुणा कीजिए। फिर दिया हुआ सी तीस पॉइंट छः किलोमीटर प्रति घंटा, इसको भी पाँच बटा अठारह से गुणा कीजिए, और बेहतर को भी पाँच बटा अठारह से गुणा कर दीजिए। तो सारी की सारी चालें आपकी मीटर प्रति सेकंड में आ जाएगी। तो ये आप इसको कैलकुलेशन करने के बाद में जो आपका करेक्ट आंसर होगा ये क्या हो जाएगा बच्चों आपका, यानी एक सौ दसवां उसका ऑप्शन हो जाएगा डी वाला। क्या हो जाएगा डी वाला। पहले वाले में जो है आपका वो क्या आएगा आपका सेकेंड वाला जाएगा, सेकंड के अंदर जो है वो आपका फोर्थ वाला जाएगा, थर्ड वाले में आपका फर्स्ट वाला आएगा, और थर्ड वाले में आपका डी है उसमें थर्ड वाला जाएगा आपका। तो इसका करेक्ट जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब मैं बात करूंगा क्वेश्चन नंबर 112 की। क्वेश्चन नंबर 112 है बच्चों, वो क्या कह रहा है, कि एक कमरे की, देखो यहाँ पर क्वेश्चन जो लिया गया वो आपका अनुपात वाले चैप्टर से, रेशियो एंड प्रोपोर्शन वाला जो चैप्टर है आपका अनुपात और समानुपात, इससे क्वेश्चन लिया गया आपका। ये कह रहा है कमरे की विमाएं जिसकी लंबाई और चौड़ाई, क्या दे रखी है बच्चों आपको, लंबाई और चौड़ाई के जो अनुपात है में प्रत्येक में तीन मीटर की वृद्धि करने पर लंबाई और चौड़ाई का जो अनुपात है वो पांच अनुपात तीन हो जाता है। प्रत्येक में दो मीटर की कमी कर दें तो इनका अनुपात दो अनुपात एक हो जाता है। तो कमरे की लंबाई है वो मीटर में आप लोगों को क्या करनी है, ज्ञात करनी है। तो जब आप मीटर में ज्ञात करोगे तो कैसे होगा, तो सबसे पहले मान लीजिए इसकी लंबाई एक्स है, इसकी चौड़ाई वाई है। अब जो आपका अनुपात है वो एक्स अनुपात वाई में आपका आ गया है, ठीक है ना। एक सौ बारह क्वेश्चन निकालते हैं, जो आपका क्या गया एक्स अनुपात वाई के रूप में मिल जाएगा आपको। फिर दोनों में क्या करना है आपको जोड़ देना, पहले आपको तीन जोड़ना है और अगली बार आपको तीन घटाना है। तो ये रहा आपका बारहवां क्वेश्चन, एक सौ बारह नंबर जो क्वेश्चन है आपका। अब देखो यहाँ इसका अनुपात है वो एक्स अनुपात वाई ले लेंगे बच्चों, क्या ले लेंगे, एक्स अनुपात वाई। मान लीजिए इसकी लंबाई एक्स है, इसकी लंबाई क्या आपकी एक्स है और इसकी चौड़ाई आपकी वाई है। तो इस अनुपात को भिन्न में लिखो तो एक्स बटा वाई। अब पहले क्या करना है ये कि ये कह रहा कि इसमें तीन मीटर वृद्धि कर दें, तो इसमें भी आपने तीन जोड़ दिया, इसमें भी आपने तीन जोड़ दिया, तो बराबर में क्या आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा पाँच बटा तीन। क्या आ जाएगा आपका पाँच बटा तीन। इनको क्रॉस गुणा करने पर तो ये तो हो जाएगा आपका तीन एक्स प्लस का पंद्रह बराबर में पाँच वाई प्लस का पंद्रह, यहाँ पर आपका नौ हो जाएगा। तो ये हो जाएगा तीन एक्स माइनस का पाँच वाई बराबर क्या आ जाएगा बच्चों आपका, ये आ जाएगा आपका बराबर में छः। तो ये बन गया आपका पहला समीकरण। अगला में क्या करना है आपको दो माइनस करना लंबाई में चौड़ाई में, तो x minus का दो वाई माइनस का दो, तब इनका अनुपात हो गया दो अनुपात एक, तो आ जाएगा दो बटा एक। यहाँ से क्रॉस गुणा कर दीजिए आप लोग, तो ये हो जाएगा x minus का टू वाई बराबर में क्या आ जाएगा आपका माइनस का दो आ जाएगा। ये हो गया इक्वेशन नंबर सेकंड, ये फर्स्ट वाली है, ये आपकी सेकंड वाली है। तो आप क्या करोगे इन दोनों इक्वेशन में कंपेयर करो, इसको तीन से गुणा कर दो तो हो गया तीन एक्स माइनस का छः वाई बराबर माइनस का छः। अब इनको घटाने पर जो आपका y का मान है तो y बराबर कितना आ जाएगा आपका बारह आ जाएगा, और ये y का मान किसी एक समीकरण में रखोगे तो x का मान कितना आ जाएगा आपका बाईस आ जाएगा। तो बाईस है वो कौन से ऑप्शन में दिया हुआ आपको, ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ, तो ए वाला आपका करेक्ट आंसर होगा बच्चों। कौन सा होगा, ए वाला आपका करेक्ट आंसर, बाईस मीटर लंबाई हो जाएगी आपके। अब मैं बात करूंगा क्वेश्चन नंबर एक सौ चौदह। देखो क्वेश्चन नंबर आपका एक सौ चौदह है ना, ये थोड़ा सा लेवल का लग रहा है, और जिन बच्चों ने जो आपका फर्स्ट वाला चैप्टर है नंबर सिस्टम, जिन्होंने अच्छे से ढंग से पढ़ा है, इस क्वेश्चन को इजी तरीके से सोल्व कर सकता है। वो ये कह रहा है कि इसके गुणनखंड आप लोगों को निकालना है, तो जब इनकी घातें एक समान होती है, घातें क्या होती है आपकी एक समान, यहाँ घात एक समान, यहाँ घात एक समान, तो 43 प्लस 41 को ऐड कर दीजिए, तो वो इसका गुणनखंड कितना हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा 84, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें दिया हुआ आपका, ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, तो सी वाला करेक्ट आंसर होगा। अब मैं बात करूंगा क्वेश्चन नंबर आपका एक सौ सोलह नंबर की, क्वेश्चन नंबर आपका एक सौ सोलह। तो देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर 116 ये रहा आपके सामने आपकी स्क्रीन के ऊपर। ये कह रहा है कि औसत अंक ज्ञात करना, तो औसत पूछ लें आपको या समांतर मध्य पूछ लें, एक ही बात है। तो आप जब इनका औसत ज्ञात करोगे तो औसत का मतलब क्या होता है, राशियों का योग बटा राशियों की संख्या। यहाँ प्राप्तांक आप लोगों को दिए हुए हैं और यहाँ विद्यार्थियों की संख्या दी हुई है। तो प्राप्तांक को एक्स मान लो, विद्यार्थियों की संख्या बारंबारता एफ मान लो। तो सबसे पहले आपको एफ एक्स निकालना है, तो ये हो गया तीन पंजे पंद्रह, दस चौक चालीस, बारह पाँच साठ, पंद्रह दुए तीस और बीस एकम ये हो गया बच्चों। कितनी बार चल जाएगा, ग्यारह बार। तो ऑप्शन नंबर ए में ग्यारह दिया हुआ है, तो ऑप्शन ए वाला आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन नंबर था आपका एक सौ एक सौ सोलहवा। अब मैं बात करूँ क्वेश्चन नंबर एक सौ छब्बीसवें की, क्वेश्चन नंबर आपका एक सौ छब्बीसवा बच्चों। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन ट्वेंटी सिक्स जो रहा आपके सामने आपकी स्क्रीन के ऊपर। तो देखिए इसे जो क्वेश्चन नंबर आपका वन ट्वेंटी सिक्स है, जब मैंने आप लोगों को मैराथन क्लास में जो सेकंड क्वेश्चन करवाया था, फर्स्ट क्वेश्चन आपका वो यही था, उसमें जो मैंने करवाया था वो आपका फैक्टोरियल से संबंधित था और मैंने इकाई का अंक पूछा था और मैंने कहा था इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं। यहाँ पर क्या करा इन्होंने, फैक्टोरियल को हटा दिया, नॉर्मल नंबरों का मल्टीप्लाई पूछ लिया आपका। तो जब भी मल्टीप्लाई पूछ लें आपको और इकाई का अंक ज्ञात करना हो तो लास्ट के अंकों को आप लोग ज्ञात कर दीजिए। क्या करोगे, लास्ट के अंकों को, तो दो को एक से गुणा किया दो, दो को फिर तीन से किया छः, छः को आपने चार से किया चौबीस, तो चौबीस से फिर आपका चार आ गया। फिर अगले में क्या करोगे, पाँच तो हो जाएगा आपका जीरो, चार पंजे बीस। अब आगे जीरो से गुणा करोगे तो आपको हमेशा क्या मिलेगा, जीरो। तो इस प्रकार के अंकों में इकाई का अंक हमेशा क्या मिलेगा आपको, जीरो मिलेगा, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें दिया हुआ आपका, सी में दिया हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का क्या हो गया आपका ऑप्शन नंबर सी। अब मैं बात करूंगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स के बाद में आपका आ रहा है question number twenty seven. Question number twenty seven जिसका अगला क्वेश्चन है आपका। ये क्वेश्चन मैं मानता हूं थोड़ा सा, ये ना आपके पूरे पेपर की यदि मैं बात करूं, पूरे पेपर की एनालिसिस किया जाए तो मैं कह सकता हूं थोड़ा सा ये क्वेश्चन लेवल का है, बाकी तो उनका लेवल है ना, पहली बार हम लोग देख रहे हैं कि पेपर इतना इजी लेवल का आपका मैथ का दिया गया है। चालीस विद्यार्थियों की एक कक्षा में, चालीस विद्यार्थियों की कक्षा में उनकी लंबाई और उस प्रसार में विद्यार्थियों की संख्या दी गई है। बहुलक कक्षा के ऊपरी सीमा और मध्य का कक्षा की निचली सीमा का योग पूछा है। बहुलक का मतलब क्या होता है, जिसकी बारंबारता सबसे अधिक बार आती है। तो देखो इसमें सबसे विद्यार्थियों की संख्या एफ ये होती है आपकी फ्रीक्वेंसी बारंबारता, तो किसकी आ रही है, बारह की आ रही है, तो ये आपका बहुलक होगा। तो बहुलक वर्ग ये हो गया आपका बहुलक वर्ग। क्या हो गया बच्चों आपका बहुलक वर्ग ये हो गया। इसकी क्या पूछ रहा है, ये ऊपरी सीमा, तो ये ऊपरी सीमा होती है, निम्न सीमा होती है। जो वर्ग अंतराल होता है उसके नीचे वाली सीमा और ऊपरी सीमा, तो इसकी ऊपरी सीमा कितनी हो जाएगी आपकी पचपन, तो ये आ जाएगा आपका एक सौ पचपन। अब ये कह रहा मध्य का, मध्यिका के लिए आपको संचय बारंबारता सी एफ का मान ज्ञात करना होता है, तो उनकी बारंबारता को जोड़ते रहो। तो ये हो गया आपका तीन, तीन में छह जोड़ने पर हो गया नौ, नौ और बारह हो गया आपका इक्कीस, इक्कीस नौ हो गया आपका तीस, तीस दस हो गया आपका चालीस। तो एन का मान कितना आ रहा है, चालीस आ रहा है। तो आप सबसे पहले क्या करोगे, एन बाई टू करोगे, तो चालीस बट्टा दो, तो चालीस बट्टा दो हो गया आपका बीस। तो देखो बीस सी एफ किसकी आ रही है, या जस्ट उससे बड़ी कौन सी सी एफ आ रही है, तो आपकी बीस से जस्ट बड़ी सी एफ आ रही है इक्कीस वाली। तो जो बहुलक वर्ग था सेम वही क्या हो जाएगा आपका, मध्य का वर्ग भी वो सेम है वही होगा आपका। तो इसने कहा मध्य का वर्ग की निचली सीमा तो कितनी हो जाएगी आपकी 150 हो जाएगी। तो 150 को और 155 को आपस में ऐड करोगे तो वो हो जाएगा आपका 305 बच्चों, कितना हो जाएगा आपका 305। तो ऑप्शन नंबर जो है सी वाला करेक्ट होगा। तो अब बात करते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन, ये था आपका एक सौ सत्ताईस नंबर। अब आपका 134, 134 नंबर क्वेश्चन बच्चों, तो बात करते हैं 134 नंबर क्वेश्चन की। तो ये ना आपके सामने आपकी स्क्रीन के ऊपर क्वेश्चन नंबर 134, ये लीजिए क्वेश्चन नंबर 134। अब ये क्या कहना है आपका क्वेश्चन नंबर 134 जो है वो ये रहा। एक बालक घर से स्कूल 8 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाता है और वापस स्कूल से घर 12 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाता है, तो बालक की औसत चाल क्या है? आप लोगों को औसत चाल पूछी गई है, तो आने की और जाने की दूरी एक समान है, तो जब भी आपको औसत चाल पूछ लिया जाए तो दोनों चालों को गुणा करके दो से गुणा कर दीजिए आप लोग, और उसमें दोनों को जोड़ करके भाग लगा दीजिए। तो आठ प्लस का बारह ये हो जाएगा कितना, बीस। तो आप बीस का भाग दे दो किसमें, दो इंटू बारह अठा छियानवे, इसमें बीस का भाग दोगे, दो का भाग इसमें गया दस बार, तो हो जाएगा नौ पॉइंट छः किलोमीटर प्रति घंटा। इसकी क्या हो जाएगी औसत चाल, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें दी हुई है, बी में दी हुई है, तो बी वाला आपका करेक्ट आंसर होगा। अब मैं बात करूँ question number one thirty seven, question number one thirty seven बच्चों ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर 137। देखो यहाँ पर कुछ बिन दी हुई है, कुछ फ्रैक्शन दिया हुआ आपको, इनमें कह रहा है कि सबसे छोटी बिन कौन सी है वो निकालिए। तो जब आप इनके इन तेरह में सोलह का भाग लगाओ, फिर सत्रह में इक्कीस का भाग दो, सोलह में उन्नीस का भाग दो और पाँच में छः का भाग दोगे तो ये लगभग आपका जीरो पॉइंट एट में आएगा। आपका किसमें आएगा, जीरो पॉइंट किसी का एट आएगा, किसी का जीरो पॉइंट एट थ्री आएगा, किसी का जीरो पॉइंट एट फोर आएगा। इसी प्रकार से आप हल करोगे तो सबसे छोटी जो मैंने वो हो जाएगी इक्कीस बटा सत्रह बटा इक्कीस। तो सत्रह बटा इक्कीस किसमें दी हुई, ऑप्शन नंबर ए में दी हुई आपके ऑप्शन नंबर ए, तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर होगा। अब मैं बात करूंगा नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने आपकी स्क्रीन के ऊपर जो है आपका ये 137 होगा। 137 के बाद में आ गया आपका 145, वो हो गया आपका 145, यानी ये आपका लास्ट क्वेश्चन बचा है 145। तो ये क्या बच्चों आपका, मैं एक बार देख लेता हूँ 137 हुआ कि नहीं हुआ आपका। 137 के बाद में हाँ ये हो गया आपका लास्ट क्वेश्चन बचा आपका, ये है आपका 145, 145 नंबर क्वेश्चन। तो ये ना आपका 145 नंबर क्वेश्चन मैथ का लास्ट क्वेश्चन आपका।
तो देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 145। जी हाँ, तो देखिए दो क्रमागत विषम पूर्णांकों के वर्गों का अंतर हमेशा पूर्ण विभाजित होता किससे होता है, चार से होता है। कैसे होता है मैं एक बार आपको समझा देता हूँ। आपको विषम संख्या लेनी है, पहली हो गई एक, अगली हो गई तीन, अगली हो गई पांच, अगली हो गई सात, अगली हो गई नौ, चार पांच संख्या लेगा आप इसका एग्जाम्पल देख सकते हो। अब इनका वर्ग कर दो तो एक का वर्ग एक, तीन का हो गया नौ, पांच का हो गया पच्चीस, सात का हो गया उनपचास, नौ का हो गया इक्यासी। अब इनके अंतर हमेशा किससे विभाजित होता है, तो पहले वाले का अंतर है वो आ गया आपका आठ, इन दोनों का अंतर लोगे पच्चीस में से आपका नौ जाएगा तो कितना बचेगा आपका सोलह। इन दोनों का अंतर ले लीजिए आप लोग, कितना हो गया आपका ये, ये हो जाएगा चार और हो गया आपका कितना चौबीस। अगला जो आएगा इन दोनों का अंतर ले लीजिए तो ये हो जाएगा आपका ग्यारह में से गए तो गया दो, बत्तीस। अब देखो आठ, सोलह, चौबीस और बत्तीस जो है छः से तो विभाजित नहीं होगा आपका, पाँच से भी नहीं होगा, किससे होगा आपका चार से होगा। तो आपको हो गया हमेशा जो दो क्रमागत विषम पूर्णांक संख्या है उनके वर्गों का जो अंतर है वो हमेशा किससे विभाजित होगा आपका, वो आपका चार से विभाजित होगा। तो साथियों ये था आपका मैथ के 25 क्वेश्चन जिनका लेवल देखा जाए तो बहुत ही इजी लेवल था और मैंने कंप्लीटली आपको सॉल्यूशन के साथ में समझा दिया। अब आपको जो मदन सर हैं वो आपको कंप्लीट जो अपने जीके के 25 क्वेश्चन हैं उनका सॉल्यूशन आप लोगों को बताएंगे। तो Madan sir।
Thank you sir. प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी ने लगातार हमारी टीम के द्वारा जो आंसर शीट बताई गई आपको, आपने देखा होगा। अब बचे हुए जो प्रश्न हैं जीके वाले 25 प्रश्न, उनका हम सॉल्यूशन करेंगे। और सबसे पहले हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलेंगे। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर सेवन, हाँ जी, क्वेश्चन नंबर सात की तरफ चलेंगे। क्वेश्चन नंबर सात, ओके, एक नंबर क्वेश्चन, हाँ एक नंबर क्वेश्चन ये हो गया। क्वेश्चन नंबर सात, हाँ जी, क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ देखिएगा प्रिय विद्यार्थियों। सातवां जो सामने आपके दिया गया है उसको ध्यान से देखिएगा, हालांकि इतना कोई कठिन प्रश्न है नहीं। इसमें यह पूछा गया है कि यहाँ पर जो है मुख्यमंत्रियों का कालक्रम, कालक्रम के अनुसार जो मुख्यमंत्रियों का यहाँ पर जो क्रम दिया गया है वह आपको यहाँ पर बताना है। तो सबसे पहले जो है वह है आपके हीरालाल जी शास्त्री थे, 1948 में हीरालाल जी शास्त्री थे। और उसके बाद में है वो आपके जयनारायण जी व्यास बने थे, आ, पहले वो उप मुख्यमंत्री थे और बाद में ये भी मुख्यमंत्री बन गए थे। तो पांच और तीन है ना, इसमें केवल ए नंबर ऑप्शन में, तो इसमें ए ऑप्शन सही है। उसके बाद में आपके आएंगे हरिदेव जोशी, उसके बाद में है आपके एक नंबर भैरव सिंह शेखावत, उसके बाद में वसुंधरा राजे। तो इस प्रकार से ये प्रश्न ऑप्शन नंबर एक यहां पर सही होता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर नौ देखिएगा साथियों। क्वेश्चन नंबर नौ आपके सामने इस तरह ये दिया गया है कि कौन राजस्थान में ये जो व्यक्ति है इनके उपनाम के संबंध में दिया गया, उपनाम को आपको पहचानना है और सूची का मिलान करना है क्वेश्चन नंबर नाइन के अंदर। ए के सामने बात करें तो राजस्थान का जो द्रोणाचार्य है वो किसे कहा जाता है? वाटरमैन कौन है, गांधी कौन है? गांधी सबको पता है, है ना। क्वेश्चन नंबर नाइन ए के सामने राजस्थान का द्रोणाचार्य, किसे कहेंगे? राजस्थान का जो द्रोणाचार्य है किसे कहेंगे बताइए। देखिएगा गांधी किसे कहेंगे, तो गोकुल भाई भट्ट हो गया। डी के सामने हो गया आपका तीन, डी के सामने क्या हो गया तीन। देखो डी के सामने यहां सबसे पहले हम बात करें राजस्थान का गांधी, ये ऑप्शन नंबर डी है ना, ऑप्शन नंबर डी यहां पर क्वेश्चन नंबर ए सही है, है ना, ऑप्शन नंबर एक यहां पर सही हो जाता है। इस प्रकार से ए के सामने दो द्रोणाचार्य करण सिंह, वाटरमैन यानी कि बी के सामने चार राजेंद्र सिंह और सी के सामने एक अर्जुन यानी कि लिम्बाराम जी और तीरंदाजी में जाने जाते हैं। तो इस प्रकार से ऑप्शन नंबर यहां पर ए इसका सही हो जाता है। उसके बाद आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 16 है मेरे पास लिखा हुआ है कि क्वेश्चन नंबर 16 मेरे इस सीरीज का है। तो क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ चलते हैं साथियों। क्वेश्चन 16, हाँ जी ये रहा क्वेश्चन नंबर 16। निम्न में से कौन सा भारत का पहला बैंक है? तो 1770 के अंदर स्थापित भारत का जो पहला बैंक था वह था आपका बैंक ऑफ हिंदुस्तान, 1770 बैंक ऑफ हिंदुस्तान। 17 के बाद में क्वेश्चन नंबर 23, क्वेश्चन नंबर 23 है वो जीके का है। क्वेश्चन नंबर 23 की ओर चलते हैं साथियों। क्वेश्चन नंबर 23 जो है देखिएगा 23 नंबर क्वेश्चन में लिखा गया है कि राजस्थान का कौन सा जनजातीय जिला है। करंट अफेयर्स हम पढ़ते हैं तो कई बार ये चीजें आपको बताई हुई है कि कौन सा राजस्थान से पद्म विभूषण अवार्ड प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे। पहले व्यक्ति के संबंध में घनश्याम दास जी बिरला, बिरला को सत्तावन में दिया गया था। कहीं कहीं आपको नरेश चंद्र मिलेगा, नरेश चंद्र सत्तावन बैच के आईएएस अधिकारी थे, लेकिन उन्होंने 2007 में दिया गया। और तो आप इसका राइट आंसर है वो घनश्याम दास बिरला ही मानना, यहाँ पर ये राइट आंसर बी हो जाता है। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर आपका 28 के बाद में आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 30। ये देखो अभिनव भरताचार्य महाराणा कुंभा की जो उपाधि है उसके ऊपर पूछा गया प्रश्न है। अभिनव भरताचार्य उनकी संगीत की उपाधि महाराणा कुंभा हो गया। इसके बाद देखिएगा क्वेश्चन नंबर 46, क्वेश्चन नंबर 46, क्वेश्चन नंबर 46 की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46 देखिएगा, बड़ा लेंदी 150 प्रश्न है तो मैं आपके सामने क्वेश्चन नंबर 46 ला रहा हूं। और क्वेश्चन नंबर 46 में पूछा गया है कि गिंदड़ नृत्य है वो किस क्षेत्र का प्रसिद्ध है? तो सिंपल सी बात है, शेखावाटी क्षेत्र हो गया 46 के अंदर। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 51 है इसका, देखिएगा 51, 51 के अंदर यहां पर दिया गया है क्वेश्चन नंबर आपका 51, हाँ 51 तो ये आपका, हाँ जी ये रचनाएं हो गई कि कौन सी किसकी रचना है। 51 के है वो रचनाएं है, कौन सा किसकी रचना है ये आपको पहचानना है। आ, देखिएगा देखो ए के सामने यानी कि जख्म के चारों ओर ये मणि मधुकर की रचना है। मणि मधुकर बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। उसके बाद बी के सामने गुणभाष हेम कवि की रचना है, बहुत प्रसिद्ध रचना है। और उसके बाद में बात करें सी राजरूपक है वो आपके वीरभान की रचना है, और डी यानी कि आपके यहाँ पर कनक सुंदर बच गए लास्ट में कौन, शिवचंद्र भरतिया उपन्यास है राजस्थानी भाषा का पहला, तो इस प्रकार से डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाता है इक्यावन के अंदर डी। इसके बाद आगे बढ़े छप्पन, क्वेश्चन नंबर 56, क्वेश्चन नंबर 56 देखिएगा साथियों, क्वेश्चन नंबर 56 बड़ी ठणी है वो किसकी पेंटिंग है? बड़ी ठणी की बात करें तो बड़ी ठणी आपके निहाल चंद, याद रखिएगा किशनगढ़ शैली वाले। आगे देखो फिर क्वेश्चन नंबर आपका हो जाता है कौन सा, 56, 56 के बाद में 61, क्वेश्चन नंबर 61 हाँ देखिएगा साथियों 61, क्वेश्चन नंबर 61, हाँ जी ये रहा क्वेश्चन नंबर 61। भारत का सबसे बड़ा दूध वितरण संगठन कौन सा है 2022 में? काफी ऐसे ऐसे प्रश्न पूछे गए तो आपको थोड़ा ध्यान रखना है। अमूल इसका सही उत्तर है क्वेश्चन नंबर 61। 61 के बाद में देखिएगा क्वेश्चन नंबर 62, कंदोरा आभूषण कहाँ पहना जाता है? कंदोरा, कणकती, कंदोरू सब कमर के आभूषण है। इसके बाद जो है आपका इकसठ के बाद में बासठ, है ना, बासठ हो गया, बासठ के बाद में उनसत्तर है। 69 यहां देखिएगा साथियों क्वेश्चन नंबर 69, 69 की बात करें तो ये है आपका भारत की सबसे लंबी नहर कौन सी है? तो ये आपकी इंदिरा गांधी नहर होगी। यहां पर सही उत्तर सी इसका हो जाता है 69 के अंदर। 69 के बाद में 71 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 71 देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 71, हाँ जी हाँ जी, थोड़ा सा बोर्ड ही हैंग हो गया, चलिएगा रुकिएगा, थोड़ा वेट कीजिएगा, एक सेकंड वेट कीजिएगा, हाँ क्वेश्चन एक मिनट, थोड़ा सा बोर्ड हैंग हो गया है साथियों, इसको सही कीजिए। आगे वाले प्रश्नों के ऊपर बात करेंगे नेक्स्ट, हो गया, चलिएगा। ये भी एक अच्छा प्रश्न ज्योग्राफी से पूछा गया था, इसके ऊपर भी बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर जो है आपका सिक्स, यही है क्वेश्चन, तो वैसे सामने हम देखा जाए तो ये आपका 69 के बाद में से 71 ही है जो है ये वाला प्रश्न। हाँ इसकी बात कर लेते हैं, तब तक बोर्ड भी ठीक हो जाए। देखिएगा राजस्थान का जो क्षेत्रफल है भारत के कुल क्षेत्रफल का 10.4 प्रतिशत है, ये सही है। और राजस्थान की साक्षरता 76 परसेंट जो है आपकी उससे ज़्यादा है, 79 है, वो है इस प्रकार से। और यहाँ देखिएगा, हाँ जी, और इसमें क्या है कि बड़े सीधे फैक्ट दिए गए थे, तो इसको आपको देखना है। हाँ जी, थोड़ा सा सब्र बना रखिएगा, हाँ जी वेट कीजिए।
हम्म वापस ओपन कर दीजिए। तो इसमें क्या है, ज्योग्राफी से पूछा गया प्रश्न था कि इसमें कितना जो है प्रतिशत वगैरह, जो इसमें दो फैक्ट सही हैं और दो फैक्ट गलत हैं, तो सीधा सा प्रश्न था। हालांकि दो नए फैक्ट थे पौधों के संबंध में, तो बच्चे कंफ्यूज भी हो जाए, तो ऐसा कंफ्यूज नहीं होना है अपने को। हाँ, अब सही सही है, बढ़िया है, धन्यवाद। अब सब बढ़िया है। अब इस प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। हिंदी में लिखा गया है सामने देखिएगा, राजस्थान का जो क्षेत्रफल है वो भारत के कुल क्षेत्रफल का 10.4% है, सही है, ये सही है। अब प्रश्न के अंदर जो पूछा गया है ना, वो ये पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा यहाँ पर सही नहीं है, है ना, कौन सा सही नहीं है। तो पहला वाला सही है, दूसरा वाला इसमें क्या हो जाता है, गलत हो जाता है, और तीसरा वाला जो है लिंगानुपात 928, और ये यहाँ पर जो है गलोटी कबाब और गांठिया राजस्थान के प्रसिद्ध व्यंजन है, दाल बाटी चूरमा हो तो सब समझ में आवे। ब्रिटिश राज में राजस्थान का पुराना नाम राजपुताना था। तो आप लोग इसमें कुछ एक तीन और यहाँ पर अगर हम बात करें ब्रिटिश काल में तो राजस्थान नाम दिया गया था, हालांकि राजपुताना भी कह सकते हैं, लेकिन वो ऑप्शन है नहीं। एक तीन और जो है ये वाला ऑप्शन इसमें, हाँ जी ऑप्शन नंबर चार भी गलत है। तो एक और तीन सही है, तो एक और तीन आप देखोगे जो इसके अंदर दिए गए प्रश्न में मतलब पूछा गया क्या है, अच्छा ये पूछा गया है कौन सा सही नहीं है, गलत कौन सा है, तो गलत है आपका दो नंबर, दो नंबर गलत है, और इसके बाद में जो गलत है आपका चार नंबर, ये सही है, है ना, ये सही है। इस प्रश्न का उत्तर ये सही है क्योंकि ये दो ऑप्शन गलत है, इस प्रकार से दो और चार इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाता है। ये ध्यान रखिएगा, ऐसे प्रश्न है ना, थोड़ा सा अपने को ध्यान रखना है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 75, सीधा आएगा क्वेश्चन नंबर 75। देखिएगा साथियों कि रास्त ये सरल सा प्रश्न पूछा गया कि राजस्थान की जो है आपकी पूर्व से लेकर पश्चिम, पूर्व से लेकर पश्चिम की जो राजस्थान की जो लंबाई है वो कितनी है, वो आपकी यहां पर देखिएगा वह आठ सौ उनसत्तर किलोमीटर है, आठ सौ उनसत्तर किलोमीटर। आगे देखिएगा नेक्स्ट 75 के बाद में 83, क्वेश्चन नंबर 83, क्वेश्चन नंबर 83, क्वेश्चन नंबर 83 की बात करें तो ये रहा 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में पुरुषों की साक्षरता कितनी है, तो पुरुष साक्षरता यहां पर जो है वो है 79, 79.2 परसेंटेज, ए इसका सही उत्तर है। इसके बाद देखिएगा अगला प्रश्न 83 के बाद में क्वेश्चन नंबर 90, क्वेश्चन नंबर 90 देखिएगा साथियों, नब्बेवा जो प्रश्न है उसकी बात करें तो ये देखो किसने कौन सा क्या बनाया था, आ, ये बड़ा अच्छा प्रश्न है और ध्यान दीजिए कि बार बार पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर 90 है वो बार बार पूछा जाता है कि जैसे पहला जयगढ़ का किला है तो मिर्जा राजा जयसिंह ने बनाया था, और उसके बाद में क्वेश्चन नंबर ये जो 90 है, आ, उसके बाद बी ऑप्शन यानी हवा महल है तो ये सवाई प्रताप सिंह जी ने बनाया था। और इस प्रकार अढ़ाई दिन का झोंपड़ा है तो अढ़ाई दिन के झोंपड़े की बात करें तो ये बाप का बनाया था जो गुलाम वंश के संस्थापकों की शुरुआत में आपके सबसे पहले जब यही इमारत बनी थी और ग्यारह सौ चौरानवे इसको तोड़ा गया था। और उसमें याद रखिएगा कुतुबुद्दीन ऐबक हैं। और ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि अजमेर शरीफ दरगाह है, ये गयासुद्दीन खिलजी मांडू के सुल्तान उसने बनाई थी। तो ये ऑप्शन नंबर बी इसका सही है, डी के सामने दो है वो सही है, और यहाँ भी दो है, लेकिन सी के सामने देखिएगा, सी के सामने है वो आपका कौन सा सही है, सी के सामने एक सही है, इसलिए ये सही हो जाता है। ये प्रश्न बार बार रिपीट होता है, इसलिए मैंने कहा था कि जो मैंने आपको क्लास करवाई थी वह इंपॉर्टेंट है, पढ़िए पढ़िए। अब ये जो प्रश्न है आपका कि कौन सा यूनेस्को के विश्व विरासत सूची में शामिल घोषित नहीं किया गया। आम, चीकू, गाजर वगैरह आप पढ़ते हो, केवला देव वगैरह, ये केवला देव तो आपका है, बिल्कुल है इसके अंदर। आमेर का किला है, जंतर मंतर है, ये मेहरानगढ़ का किला इसमें शामिल नहीं है, तो सी ऑप्शन इसका सही हो जाता है, ये इसमें शामिल नहीं है। क्वेश्चन नंबर 104 की ओर आप बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 104, क्वेश्चन नंबर 104, क्वेश्चन नंबर 104 की बात करें तो ये रहा, देखिएगा, ये आपके ज्योग्राफी से संबंधित है कि कौन सी परियोजना है वो किस जिले से संबंधित है, ये थोड़ा सा आपको ध्यान है। मेजा बांध की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 104 है, क्वेश्चन नंबर 104 मेजा बांध की बात करें तो मेजा बांध भीलवाड़ा का, और उसके बाद में देखिएगा मेजा बांध भीलवाड़ा हो गया। उसके बाद बी ऑप्शन यानी कि सोम कम, कमला अंबा, ये बार बार पूछा जाता है, डूंगरपुर की परियोजना है। और सी यानी मोरेल बांध है वो सवाई माधोपुर, और डी यानी कि जाखम है वो प्रतापगढ़, याद रखिएगा। हाँ जी, इस प्रकार से ये हो गया है। और 104 के बाद में 105 नंबर प्रश्न, प्रश्न नंबर 105, मोतियों का शहर, हाँ किस शहर को मोतियों का शहर कहते हैं? 105 मोतियों का शहर है वो हैदराबाद है, city of pearl, city of pearl किसे कहते हैं, अंग्रेजी में भी आ सकता है। 105 के बाद में 109 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 109 देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 109, हाँ जी ये बढ़िया प्रश्न था जो आप इसको हिंदी में, ये अच्छा प्रश्न था, वन ऑफ द कह सकते हैं कि आ, मतलब इतना भी टफेस्ट नहीं, अगर थोड़ा बहुत जानकारी रखते हैं तो ठीक है, वरना टफेस्ट तो हो गई, ठीक है। यहाँ देखो कि इनकी थीम एक धरती, वन अर्थ वन फैमिली और वन फ्यूचर था, बिल्कुल सही है। और ये आपका ब्राजील के अंदर होगा, ये भी सही है। इस प्रकार से एक, तीन और पांच सही है, और एक, एक चार पांच, सॉरी एक चार पांच ना कि तीन, है ना, एक चार पांच, एक और चार और पांच, एक चार पांच कहां पर है, सी के अंदर, तो इसका सी ऑप्शन, सी विकल्प इसका सही हो जाता है, ठीक है। ये लंदन वाला गलत है तो ध्यान रखना। अब अगला ब्राजील के अंदर होगा, अगला सम्मेलन कब कहां होगा, ब्राजील में। आगे वाले एग्जाम में प्रश्न पूछा जा सकता है आपसे। 109 प्रश्न नंबर 109 को देखिएगा साथियों, एक प्रश्न नंबर 109 क्लियर हो जाता है। 109 के बाद में 118, 118 देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 118, क्वेश्चन नंबर 118, हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 118 है आपका, राजस्थान का कौन सा वित्त आयोग चल रहा है? तो राजस्थान का छठा वित्त आयोग है। सेंट्रल लेवल की बात करें तो सोलहवां है आपका, कहां पर? आ, केंद्र के अंदर सोलहवां वित्त आयोग, तो ये ध्यान रखना है, ठीक है। ऐसे ऐसे प्रश्न आ रहे हैं। सत्तर नंबर का आंसर बताओ, सत्तर नंबर का क्या था? सत्तर नंबर, सत्तर नंबर क्वेश्चन क्या था? देखिए अभी देखते हैं इसको कंप्लीट करने के जस्ट बाद में। तो ये 118 हो गया, 118 के बाद में 121, बढ़िया अच्छा प्रश्न था। 121 वाला प्रश्न मैं बताऊं आपको तो वो पूछा गया था साथियों आपका 121 नंबर क्वेश्चन ये था आपका, देखो हाँ जी 121वां प्रश्न ये है आपके राष्ट्रपति शासन के संबंध में, राष्ट्रपति शासन के संबंध में ध्यान देना दोस्तों, राष्ट्रपति शासन कब से कब तक लगा था उसके बारे में पूछा गया प्रश्न है। बड़ा अच्छा प्रश्न है, ध्यान देना सभी साथी, कब से कब तक लगा गया था राष्ट्रपति शासन, कब से कब तक लगा था? तो पहला राष्ट्रपति शासन 13 मार्च से लेकर के 26 अप्रैल, यहाँ 26 होना चाहिए था, अब अब नहीं दिया है, देखते हैं बोर्ड इसको सही मानता है या गलत मानता है। दूसरा राष्ट्रपति शासन आपके 20 अगस्त को नहीं लगा था, दूसरा राष्ट्रपति शासन है वह आपका लगा था 30 अप्रैल से 21 जून, 30 अप्रैल से 21 जून तक लगा था, 21 छह तक लगा था, तो ये यहाँ पर इक्कीस छह होना चाहिए, ये दूसरा ऑप्शन गलत हो जाता है। तीसरा राष्ट्रपति शासन की बात करें, ये 17 फरवरी से 5 जून दो, सत्रह फरवरी से लेकर 5 जून 2080, बिल्कुल सॉरी 1980, और इस प्रकार से ये ऑप्शन नंबर 1 और 3 सही माना जा सकता है, और केवल 3 तो इसमें है ही नहीं, है ना, केवल 3 इसमें है नहीं। वैसे शुद्ध रूप से देखा जाए तो केवल 3 होना चाहिए, है ना, आप आपत्ति लगा सकते हो, लेकिन ये देखो 26 को क्या पता इसको यहाँ पर इसके साथ 26 जून 26 अप्रैल की जगह यहाँ पर 25 अप्रैल दिया गया है, बाकी 1 और 3 इसका यहाँ पर सही उत्तर इसके अकॉर्डिंग हो सकता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और चौथा राष्ट्रपति शासन है वो आपका यहाँ पर बानवे से लेकर तिरानवे अक्टूबर तक नहीं है, दिसंबर तक है, दिसंबर तक था। आगे बढ़ते हैं साथियों, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट जो है आपका 100, देखिएगा कौन सा था ये वाला क्वेश्चन 121, क्वेश्चन नंबर 121 प्रश्न था। 121 के बाद में आगे बढ़ेंगे 122 की तरफ। 122वां जो प्रश्न है उसका क्या सही उत्तर है? क्वेश्चन नंबर 122, राजस्थान के कौन से शहर को पूर्व का वेनिस कहा जाता है? पूर्व का वेनिस से आपका उदयपुर को कहते हैं। राजस्थान के विभिन्न शहरों के उपनाम है वो आप पढ़ते ही हो। आगे देखिएगा, लेकिन याद होना चाहिए 122, 122 के बाद में हम बात करें एक सौ उनचालीस, क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचालीस, फिर सत्तरवें का उत्तर बताऊंगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचालीस, एक सौ उनचालीस की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचालीस ये रहा एक सौ उनचालीस। पैलेस ऑन व्हील है, पैलेस ऑन व्हील्स है वो कब शुरू हुई थी? ये 26 जनवरी 1982 के दिन पैलेस ऑन व्हील्स जो राजस्थान के अंदर ट्रेन है वो आपकी पर्यटन शुरू हुई थी। अब क्वेश्चन नंबर आप कह रहे हैं कि 70 का उत्तर बताओ, क्वेश्चन नंबर 70 का भी बता देते हैं भाई, आ जाइए। हाँ, अब इसके बाद कंप्यूटर का सॉल्यूशन करेंगे, इसके बाद कंप्यूटर का सॉल्यूशन करेंगे।
Question number seventy, question number seventy का देखिएगा साथियों। क्वेश्चन नंबर सत्तर की बात कर लेते हैं, एक लास्ट प्रश्न, क्वेश्चन नंबर सत्तर, क्वेश्चन नंबर सत्तर की बात कर लेते हैं साथियों। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी क्या था? हाँ जी ये रहा, हाँ ये इसकी बात करें, इसका आंसर है आपका ऋतु का कारीधाल, ऋतु कारीधाल जिसे रॉकेट वुमेन ऑफ इंडिया कहा जाता है। ये जीके के 25 प्रश्न हो जाते हैं। अब कंप्यूटर के 25 प्रश्न करिए और कमेंट बॉक्स में जरूर बताना आपके कितने प्रश्न सही हुए।
नमस्कार साथियों, आशा करता हूं कि आपका जो पेपर है अच्छा हुआ होगा और कंप्यूटर के जो प्रश्न है वह इजी टू एवरेज आपके पत्र में आए हैं, प्रश्न पत्र में। और दो जो प्रश्न है वह आउट ऑफ सिलेबस आपके आए हैं। एच टी एम एल जो लैंग्वेज है वहाँ से दो प्रश्न पूछे गए हैं। एच टी एम एल की टेक्स्ट पूछी गई है वो आपके सिलेबस में थी ही नहीं, तो दो प्रश्न आउट ऑफ सिलेबस आए हैं। बाकी इजी टू मॉडरेट आपका प्रश्न पत्र आया है कंप्यूटर का। तो हम शुरू करते हैं। देखिए पहला जो प्रश्न है थर्टीन, तेरहवा निकालिए, तेरह। थर्ड क्वेश्चन देखिए, आजकल ई बुक रीडर बहुत प्रसिद्ध है क्योंकि ये प्रयोग में आसान, हल्की और आंखों के लिए सुविधाजनक है। उनमें प्रयोग की गई विशेष इंक स्याही कौन सी है? तो साथियों ये जो प्रश्न है इसका उत्तर आपका होगा सी। सी इसका सही उत्तर होगा साथियों। अगला प्रश्न देखते हैं इसमें। नेक्स्ट प्रश्न जो है वह है फोर्टीन, चौदह प्रश्न है साथियों। तो यह दिन है आपकी मेहनत के फल का दिन है साथियों। जो आपने मेहनत की है उसके फल का यह दिन है।
और मेहनत का जो फल है वह व्यक्ति को उसी प्रकार ढूंढ लेता है जैसे हजारों गायों में से बछड़ा अपनी माँ को। और जो सं, जो विद्यार्थी संतोषजनक मेहनत इस पेपर में नहीं कर पाए थे उनके लिए हमेशा की तरह ये पेपर भी एक प्रेरणा प्रेरणादायक बनेगा, प्रेरणा उनको मिलेगी। देखिए प्रश्न पढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा संपर्कहीन प्रोटोकॉल है? तो साथियों इसमें जो संपर्कहीन जो प्रोटोकॉल है वह अपने को बताना है। ए में है एच टी टी पी, बी है यू डी पी, सी है टी पी और डी है T C P transmission control protocol. तो साथियों जो संपर्कहीन प्रोटोकॉल है इनमें से वह है आपका B, U D P user datagram protocol. बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है इसमें सेवनटीन सेवनटीन प्रश्न साथियों, what are the advantages of I D E? Programming का कॉन्सेप्ट, प्रोग्रामिंग में प्रयोग किया जाने वाला एक विशेष सॉफ्टवेयर होता है और इसमें पर्टिकुलर वो जो प्रोग्रामिंग भाषा होती है उसके एलिमेंट्स को डायरेक्टली यूज में लिया जा सकता है। आईडीई, देखिए what are the advantages of IDE, integrated development environment. तो इसमें ऑप्शन पहला है कि समय की बचत होती है, बी है सोर्स कोड का स्वतः ठीक होना, सी है विकास करना आसान है, डी है लागत कम हो जाती है। वैसे तो ये जो चार ऑप्शंस हैं इनमें से तीन आपके आने चाहिए, चौथा आना चाहिए था कि उपयुक्त सभी। लगभग ये सभी आपको समान लग रहे लग रहे होंगे, लेकिन इन चार में से केवल एक को ही चुनना हो तो कौन सा हमारा ऑप्शन सही होगा? तो देखिए ये जो आईडीई होता है इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट, इसमें कोड टाइप नहीं करना पड़ता है, ऑटोमेटिकली कोड जनरेट हो जाता है, तो इससे समय की बहुत बचत होती है। तो ए को हम इसमें सही उत्तर मान लेंगे इसका। अगला प्रश्न है इसमें 24। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not an OOP concept. निम्न में से कौन सा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का प्रिंसिपल नहीं है? ऊप का कॉन्सेप्ट कौन सा नहीं है वो अपने को बताना है। फ्रेंड क्लास, देखिए जो पहला ही है यह है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का तरफ।
कुछ ही प्रश्न साथियों लेवल के आए हैं, बाकी बहुत इजी प्रश्न आए हैं आपके। ओवरऑल पेपर की हम बात करें तो ओवरऑल जो पेपर है आपका बहुत ही आसान पेपर आया है, जिसकी आशा नहीं थी, बहुत ही आसान पेपर आया है आपका। Which of the following does not give instant messaging? Instant messaging के लिए देखिए निम्नलिखित में से कौन सी तुरंत मैसेज की सुविधा नहीं है? A Yahoo Messenger, B Facebook Messenger, C Google Chrome और डी गूगल हैंगआउट। बहुत ही आसान प्रश्न है, बच्चे भी कर लेंगे। गूगल जो क्रोम है यह इंस्टेंट मैसेजिंग की सुविधा नहीं है, क्योंकि ये क्या है, एक वेब ब्राउजर है साथियों, यह एक वेब ब्राउजर है। अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। What is the sequence of the memory? Memory का सीक्वेंस पूछा है साथियों, इसमें मेमोरी का जो सीक्वेंस है वह पूछा गया है तेज से कम की ओर, तेज गति से कम गति की ओर मेमोरी का जो क्रम है वह यहाँ पर पूछा गया है। देखिए साथियों, बस ये देखिए अपना प्रश्न यहाँ पर नजर आ रहा है। यहाँ पर नीचे दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो सबसे तेज जो गति है मेमोरी की वह कौन सी होती है साथियों? बहुत आसान प्रश्न है, बहुत ही आसान प्रश्न है ये। रजिस्टर जो मेमोरी होती है वह सबसे तेज गति वाली मेमोरी है और रजिस्टर पहले स्थान पर बी और सी डी दोनों में से है। रजिस्टर के बाद में केस मेमोरी का नंबर आता है गति में और केस भी सेकंड स्थान पर दोनों ऑप्शंस में अवेलेबल है। केस के बाद में आती है रेम, रेम भी बी और सी दोनों ऑप्शन में अवेलेबल है। नेक्स्ट जो आती है दो मेमोरी के डिवाइसेस बची है आपकी एसएसडी और एचडीडी, सॉलिड स्टेट ड्राइव और हार्ड डिस्क ड्राइव। तो इन दोनों में से जो तेज होती है वह होती है साथियों एसएसडी और एचएसडी उसके बाद में आती है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा साथियों डी, डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
टी वन। प्रश्न संख्या इक्यासी, एटी वन। देखिए, which web page is displayed differently for different user. यहाँ बात की जा रही है डायनेमिक वेब पेज की बात की जा रही है। वेबसाइट में दो प्रकार के पेज होते हैं साथियों, डायनेमिक और स्टैटिक। कौन सा वेब पेज अलग प्रयोग करने वालों के लिए अलग तरीके से प्रदर्शित होता है? A home, B dynamic, C वर्तमान और डी स्टैटिक। बहुत ही आसान प्रश्न है साथियों ये। बी इसका सही उत्तर होगा। डायनेमिक जो पेज होता है वह प्रत्येक यूजर के लिए अलग-अलग हो सकता है उसकी आवश्यकता के अनुसार। अगला प्रश्न बहुत ही आसान प्रश्न है, इजी क्वेश्चन है साथियों। निम्न में से कौन सा हार्डवेयर उपकरण नहीं है? हार्डवेयर उपकरण नहीं है वो बताना है। सीपीयू हार्डवेयर होता है साथियों। एक्सेल, एक्सेल जो है यह हार्डवेयर नहीं होता है। It is a kind of software, यह एक सॉफ्टवेयर का प्रकार है। माउस भी एक हार्डवेयर होता है और मॉनिटर भी यह एक हार्डवेयर होता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है आपका बी, एक्सेल। अगला जो प्रश्न है वो है आपका प्रश्न संख्या 94, the address of website is called. ये भी आसान प्रश्न है। The address of website is called, website के पते को क्या कहते हैं? तो वेबसाइट के पते को क्या कहते हैं? यूआरएल, आईडी, डीएनएस और लोकेशन। तो इसमें से सही जो उत्तर है आपका साथियों वह होगा A, URL, uniform resource locator, इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 96, यहां पर लिस्ट दी गई है और लिस्ट को आपको करना है मैच, और मैच करके और फिर उत्तर देना है। सूची वन और सूची सेकंड। अनुरूप संकेत, अनुरूप जो संकेत है वह कौन से हैं आपके? एनालॉग जो सिग्नल है उन्हीं को अनुरूप संकेत कहा गया है हिंदी में। एनालॉग जो संकेत है उनकी विशेषता क्या होती है? विशेषता आपको छांटनी है इनमें से। कमजोर संकेतों का प्रवर्धन करके दोबारा भेजते हैं, बहुल उपकरणों को जोड़ता है, सतत संकेत भेज सकता है, असंतत संकेत भेजता है। तो ए जो है वह चार के साथ इसका मिलान हो जाएगा। एनालॉग जो सिग्नल्स होते हैं वो कंटिन्यूअस नहीं होते हैं। डिजिटल जो सिग्नल्स हैं वो कंटिन्यूअस होते हैं, zero one zero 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 one zero one में चलते हैं, और एनालॉग जो संकेत है वह नॉन कंटिन्यूअस होते हैं, असंतत होते हैं। पुनरावर्तक रिपीटर यह क्या करता है, रिपीट करता है किसको, सिग्नल्स को, जो कि वीक सिग्नल्स होते हैं उनको रिपीट करने का काम करता है। अंकीय जो संकेत होते हैं वो सतत होते हैं, कंटिन्यूअस होते हैं। और H U B, H U B जो है हब, हब जो है यह क्या करता है, एक से अधिक डिवाइसेस को नेटवर्क में जोड़ता है। तो ए जो है, ए में आपका है फोर्थ, तो ए में फोर्थ ए में भी है और डी में भी है। सेकंड है बी, बी में आ जाएगा आपका फर्स्ट, तो बी में जो फर्स्ट है वह केवल डी में है। सी में आ जाएगा आपका थर्ड और डी में आ जाएगा आपका सेकंड। तो इस प्रश्न का सही उत्तर आपका हो जाएगा साथियों डी, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। यह भी आपका एक आसान प्रश्न था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। 96 के बाद 99। बहुत आसान आसान प्रश्न आ रहे हैं साथियों, मजा आ गया होगा आपको पेपर करने में। बहुत ही आसान प्रश्न है। देखिए next question, which services are used to make websites available for twenty four into seven hours. Website को हमेशा twenty four into seven hours available करवाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसके लिए हमारे पास जो ऑप्शन अवेलेबल है साथियों वो है, देखिए, web hosting, H T T P, tele computing या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। तो साथियों देखो, वेबसाइट को 24 इंटू सेवन आवर्स उपलब्ध करवाने के लिए, हमेशा वेबसाइट को उपलब्ध करवाने के लिए वेब होस्टिंग का प्रयोग किया जाता है। ए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा वेब होस्टिंग। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है साथियों कि which tag is used for bullet in H T M L. यह एच टी एम एल का प्रश्न आपका आ गया है जो कि आउट ऑफ सिलेबस है, क्योंकि एच टी एम एल में प्रोग्रामिंग करना आपके सिलेबस का हिस्सा नहीं था साथियों। तो देखिए इसमें which tag is used for bullet list in H T M L. H T M L में बुलेट लिस्ट बनाने के लिए कौन सी टैग का प्रयोग किया जाता है? तो एच टी एम एल में बुलेट बनाने के लिए, बुलेट लिस्ट बनाने के लिए डी यू एल टैग का प्रयोग किया जा जाता है साथियों, यू एल टैग का प्रयोग किया जाता है।
ये आपका आउट ऑफ सिलेबस प्रश्न आ गया था, ऐसे प्रश्न आते ही हैं। देखिए, which of the following is most reliable protocol, प्रश्न संख्या 106, which of the following is the most reliable protocol. Most reliable protocol कौन सा है वह अपने को इसमें से सेलेक्ट की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, which of the following is not a hardware. बहुत ही आसान प्रश्न है, हार्डवेयर कौन सा नहीं है वह अपने को बताना है। निम्नलिखित में से कौन सा हार्डवेयर नहीं है? ए है scanner, B browser, C monitor और डी प्रिंटर। आसान प्रश्न है। देखिए इसका जो सही उत्तर है वह हो जाएगा बी ब्राउजर। ब्राउजर का प्रयोग वेबसाइट चलाने के लिए एक सॉफ्टवेयर के रूप में किया जाता है साथियों। तो ब्राउजर एक सॉफ्टवेयर होता है, एक ऑनलाइन सॉफ्टवेयर होता है, एक इंटरनेट सॉफ्टवेयर होता है जिसका प्रयोग वेबसाइट चलाने के लिए किया जाता है। उदाहरण आपका गूगल क्रोम। तो ये जो प्रश्न है इसका आपका उत्तर हो जाएगा आपका बी, बी इसका उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट जो प्रश्न है आपका, देखिए 113, प्रश्न संख्या 113। एक बार अगर अच्छे से सीरियसली जिसने भी कंप्यूटर का सिलेबस किया है तो वह इन प्रश्नों के आसानी से उत्तर दे पा रहा होगा साथियों। आप स्वयं देख सकते हैं यहाँ पर कि कितने आसान प्रश्न आए हैं और कुछ प्रश्न, दो केवल प्रश्न आउट ऑफ सिलेबस हैं और दो चार प्रश्न थोड़े डिफिकल्ट है, बाकी इजी क्वेश्चंस है। कौन सा अटैक किसी मान्य उपयोगकर्ता को कंप्यूटर प्रयोग करने से रोकता है? ए स्पैमिंग, स्पैमिंग जो है इसके द्वारा अनवांटेड, अनचाहे जो मैसेज है वो यूजर के मोबाइल या कंप्यूटर पर भेजे जाते हैं। वायरस के बारे में आप जानते ही हैं, डीओएस डिनायल ऑफ सर्विस इसका पूरा नाम है। और फिशिंग, ये भी ऑनलाइन फ्रॉड का एक तरीका होता है। ऑनलाइन जो फ्रॉड करते हैं वो फिशिंग के माध्यम से ही करते हैं। आपको एक मेल भेज दिया जाता है और उसमें कोई लिंक आता है और उसमें आपको कुछ लालच दिया जाता है, उस लिंक पर आप क्लिक कर देते हैं, डायरेक्ट हो जाते हैं आप किसी वेबसाइट पर और आपके अकाउंट का पैसा खाली हो जाता है। तो इस तरह के फ्रॉड फिशिंग के द्वारा किए जाते हैं। ये जो प्रश्न है इसका सही उत्तर होगा साथियों, बहुत ही आसान है, सी इसका सही उत्तर होगा, डीओएस डिनायल ऑफ सर्विस इसका उत्तर होगा। अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं।
प्रश्न संख्या 119, प्रश्न संख्या 119 साथियों देखते हैं। यह जो प्रश्न है ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रश्न है, आसान प्रश्न है ये भी। ऑपरेटिंग सिस्टम का टॉपिक नॉर्मली, बहुत ज़्यादा डीपली नहीं, नॉर्मली यदि आपने पढ़ा है तो इस प्रश्न का उत्तर आप बहुत ही आसानी से दे पाएंगे, क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम टॉपिक से बिल्कुल शुरू से ये प्रश्न पूछ लिया गया है कि ऑपरेटिंग सिस्टम के कार्य क्या होते हैं, प्रचालन तंत्र के कंप्यूटर में कार्य क्या होते हैं। तो वो और यहाँ पर कथन दिए गए हैं और उनमें से अपने को सिलेक्ट करना है कि ऑपरेटिंग सिस्टम के कार्य क्या-क्या होते हैं। तो उसमें आपको मिलेगा कि मेमोरी, मेमोरी को मैनेज करना ऑपरेटिंग सिस्टम का कार्य होता है, प्रोसेस को मैनेज करना ऑपरेटिंग सिस्टम का कार्य होता है, एवं एक कथन है उसमें कि फाइल्स और फोल्डर्स को बनाना और उनको डिलीट करना ऑपरेटिंग सिस्टम का कार्य होता है। तो जो तीन है, चार टोटल कथन है, चार में से तीन सही है। उसमें से कौन-कौन से? एक तो मेमोरी मैनेजमेंट ऑपरेटिंग सिस्टम का कार्य होता है, बिल्कुल होता है, सही है। फाइल्स को और फोल्डर को बनाना और उनको डिलीट करना भी ऑपरेटिंग सिस्टम का कार्य होता है, बिल्कुल होता है, बिल्कुल सही है। एवं प्रोसेस मैनेजमेंट, कौन सा सॉफ्टवेयर कब चलेगा, ठीक है, सॉफ्टवेयर चलने के दौरान उनके जो प्रोसेसेस होते हैं उनको मैनेज करना भी ऑपरेटिंग सिस्टम का कार्य होता है। एक कथन है इसमें से जो कि गलत है, वो क्या है साथियों कि परिकलन को नियंत्रित करना, अर्थात जो कैलकुलेशन होती है कंप्यूटर में उसको कंट्रोल करने का काम ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं करता है। यह काम ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं करता, यह कौन करता है? यह सीपीयू के द्वारा किया जाता है। सीपीयू में प्रोसेसर के द्वारा किया जाता है और प्रोसेसर जो आप जानते हैं कि एएलयू और सीयू से मिलकर बना होता है। तो इनमें से ये जो तीन कथन है, फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ, तीनों कथन सही है साथियों। तो ये तीनों का किस ऑप्शन में है देखते हैं, फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ, बी, केवल फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ, बी इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न की तरफ रुख करते हैं। 124, प्रश्न संख्या 124, प्रश्न संख्या 124, एक और बहुत ही आसान प्रश्न, बच्चों वाला प्रश्न है ना, बहुत ही आसान प्रश्न है। स्कूल टाइम वाले जो बच्चे होते हैं, नाइन टेंथ वाले बच्चे, वो भी इसका उत्तर दे सकते हैं। ईमेल से ये प्रश्न पूछा गया है कि ईमेल आईडी में जो बीसीसी वाला पार्ट होता है इसका पूरा नाम क्या है, इसकी फुल फॉर्म पूछी गई है। ब्लाइंड कंटेंट कॉपी नहीं होता है, ब्लाइंड कार बाइंड कार्बन कॉपी नहीं होता है, बाइंड कंटेंट कॉपी नहीं होता है, तो ब्लाइंड कार्बन कॉपी डी इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। 124 का डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है 129, 129, देखते हैं ये प्रश्न है, Who developed C language? C भाषा का आविष्कार या विकास किसने किया था? तो सी भाषा का जो विकास है वह किसने किया था? Guido van Rossum, Tim Berners, von Neumann या डेनिस रिची। साथियों डेनिस रिची के द्वारा सी प्रोग्रामिंग भाषा का आविष्कार किया गया था। डेनिस रिची इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। यह भी बहुत आसान प्रश्न था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं साथियों, Which of the following is used to check synonyms in HTML? HTML में पर्यायवाची शब्दों की जांच करने के लिए निम्न में से किस ऑप्शन का प्रयोग किया जाता है? Auto check, B what if, C thesaurus, D spell check. इसका सही उत्तर होगा साथियों सी थीसोरस। थीसोरस का जो प्रयोग है वह एमएस वर्ड में पर्यायवाची शब्दों को देखने के लिए किया जाता है। अंग्रेजी के पर्यायवाची शब्दों को देखने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अगला जो प्रश्न है यह भी एमएस वर्ड से ही है आपका। और प्रश्न देखिए आप, एमएस वर्ड में मेल मर्ज विलय फीचर के क्या लाभ है? एमएस वर्ड में मेल मर्ज के जो फीचर्स लाभ पूछे गए हैं, यहाँ पर चार कथन दिए गए हैं, उनमें से कौन से सही है वो अपने को छांटने हैं। पहला प्रश्न है, इससे बहुत से समय और प्रयास की बचत होती है। हाँ बिल्कुल, बहुत से समय और प्रयास की इससे बचत होती है। यह प्रलेख की रूपरेखा बनाने में प्रयोग होता है। साथियों प्र, जो प्रलेख होता है, डॉक्यूमेंट होता है, उसकी रूपरेखा बिना मेल मर्ज के भी बनाई जा सकती है। यह सभी प्राप्तकर्ताओं के लिए विवरण पत्र रखता है। ऑल जो रिसिपिएंट्स होते हैं उनकी लिस्ट को यह मेंटेन रखता है, इसमें मेल मर्ज में हम रख सकते हैं। तीसरा इसका सही उत्तर हो जाएगा। तीसरा भी इसमें सही कथन है, यह प्रलेख को और अधिक आकर्षक बनाता है। देखिए डॉक्यूमेंट को की यदि फॉर्मेटिंग करनी है तो उसके लिए मेल मर्ज की कोई आवश्यकता नहीं है। चौथा भी इसका सही कथन नहीं है। तो फर्स्ट और थर्ड, फर्स्ट और थर्ड जो है इसके सही कथन है, तो बी इसका सही आंसर हो जाएगा। इस प्रश्न का बी केवल एक और तीन इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। 138, एक सौ अड़तीसवां हमारा अगला प्रश्न है।
एक सौ अड़तीसवां प्रश्न देखिए, which is the most advanced printing technology. Most advanced technology, थोड़े सी आईक्यू का प्रयोग अगर कोई विद्यार्थी करता है तो ये बहुत आसान प्रश्न है कि इनमें से एडवांस टेक्नोलॉजी कौन सी है प्रिंटिंग की, thermal printing, laser jet printing और इंक जेट प्रिंटिंग। तो इनमें से डी इसका सही उत्तर आ जाएगा, three D printing most advance technology है प्रिंटिंग की। अगला प्रश्न है 140, प्रश्न संख्या 140, एक लिस्ट दी गई है साथियों और लिस्ट में जो कंटेंट है उनको मैच करना है। लिस्ट वन से लिस्ट सेकंड को मैच करना है। ब्राउजर, ब्राउजर का प्रयोग किस लिए होता है? Software use to access website, website को एक्सेस करने के लिए ब्राउजर सॉफ्टवेयर का यूज होता है। HTML interactive element, HTML में इंटरेक्टिव एलिमेंट बनाने के लिए टैग्स का प्रयोग किया जाता है और टैग का एग्जाम्पल फर्स्ट में दिया गया है। तीसरा मल्टीमीडिया, मल्टीमीडिया के अवयव कौन-कौन से होते हैं? तो मल्टीमीडिया के कुल पांच अवयव होते हैं। इसके अलावा आपका इमेजेस हो गई आपकी और एनिमेशन इसमें नहीं दिया गया, वो भी मल्टीमीडिया के अवयव होते हैं। वेब होस्टिंग, वेब होस्टिंग का प्रयोग किया जाता है साथियों to store the website on server. Server पर वेबसाइट को होल्ड करना करवाने के लिए, वहां पर रखने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो देखिए आंसर इसका कौन सा राइट होगा, देख लेते हैं। ब्राउजर, ब्राउजर वेबसाइट पर पहुंचने के लिए सॉफ्टवेयर है। ए में थर्ड, ए में थर्ड कहाँ कहाँ है? बी में भी है और डी में भी है साथियों। फिर एच टी एम एल में आ जाएगा आपका फर्स्ट, तो बी में फर्स्ट, थर्ड में भी है और फोर्थ ऑप्शन में भी है। सी मल्टीमीडिया, सी में आ जाएगा आपका फोर्थ, तो सी में जो फोर्थ केवल बी में है और डी वेब होस्टिंग आ जाएगा आपका सेकंड। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा बी। इस प्रश्न का सही उत्तर आपका बी हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, देखिए जाते हो, which tag is used to create a drop down menu in website using HTML. HTML का प्रश्न आ गया है, एक और आउट ऑफ सिलेबस प्रश्न है आपका ये। एचटीएमएल का प्रयोग करके वेबसाइट में ड्रॉप डाउन मेन्यू नीचे की तरफ क्रम में बनाने के लिए कौन सा टैग प्रयोग किया जाता है? A select, B UL, C menu और डी इनपुट। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा साथियों ए। ए सेलेक्ट जो टैग होती है उसका प्रयोग ड्रॉप डाउन मेन्यू, मेन्यू पर क्लिक होते ही एक मेन्यू ओपन होगा, लेकिन वो ड्रॉप डाउन नीचे की तरफ खुलेगा, है ना, इसके लिए इस टैग का प्रयोग किया जाता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं हम।
देखिए प्रश्न संख्या एक सौ छियालीस, वन फोर्टी सिक्स। तो इसमें देखिए साथियों लिस्ट वन और लिस्ट टू दी गई है। चार्ल्स बेबेज, चार्ल्स बेबेज जो है उन्होंने किसका आविष्कार किया था? एनालिटिकल इंजन का आविष्कार किया था, विश्लेषक इंजन का आविष्कार किया था। John von Neumann, John von Neumann ने एक प्रथम पीढ़ी का कंप्यूटर बनाया था और वह कंप्यूटर था आपका एड वेक कंप्यूटर। यहाँ पर मिस टाइप हो गया है, मिस प्रिंट हो गया है, यू की जगह यहाँ पर आएगा साथियों वी, यहाँ पर आ जाएगा एडवेक। जॉन वॉन न्यूमैन ने एडवेक का जो आविष्कार है वह एनिएक कंप्यूटर के आविष्कार आविष्कारकर्ताओं के साथ मिलकर किया था। तो जॉन वॉन न्यूमैन जो है वो फर्स्ट के साथ चला जाएगा। नेक्स्ट है Blaise Pascal. Blaise Pascal France के एक गणितज्ञ थे और दुनिया का पहला मैनिक मैकेनिकल कैलकुलेटर बनाने का श्रेय इन्हें दिया जाता है। तो ब्लेज पास्कल जो है चौथे ऑप्शन के साथ चले जाएंगे, चौथा जो बिंदु उसके साथ चले जाएंगे। हरमन होलेरिथ ने टेबुलेटिंग मशीन का आविष्कार किया था। तो देखिए इनको मिलान करके देख लेते हैं कौन सा हमारा ऑप्शन राइट है। ए, ए जा रहा है हमारा तीसरे के साथ, तो ए में थर्ड, ए में भी है और डी में भी है। सेकंड जॉन वॉन न्यूमैन में फर्स्ट आएगा तो बी फर्स्ट ए में भी है और बी फर्स्ट डी में भी है। C Blaise Pascal fourth point के साथ जा रहा है तो सी में फोर्थ जो है केवल डी में है साथियों, बी में नहीं है। और नेक्स्ट है डी हरमन होलेरिथ जाता है हमारा सेकंड के साथ में, तो आंसर हमारा हो जाएगा डी। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा साथियों डी, इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। यह प्रश्न संख्या हमारा था फोर्टी वन फोर्टी सिक्स और लास्ट हमारा प्रश्न बचता है वन फोर्टी एट, लास्ट हमारा प्रश्न है। देखिए ये जो प्रश्न है यह एम एस एक्सेल से पूछा गया है। What is oblique are the uses of macro feature in M S Excel. M S Excel में मैक्रो फीचर का क्या प्रयोग होता है? एम एस एक्सेल में मैक्रो जो विशेषता होती है उसके लाभ क्या क्या हैं साथियों? तो देखिए इसमें आपको कथन दिए गए हैं। पहला कथन है यह संदेश भेजने के लिए प्रयोग होता है। मैक्रो का प्रयोग संदेश भेजने के लिए नहीं होता है। पहला कथन हमारा गलत हो जाएगा। यह समय की बचत करता है, बिल्कुल मैक्रो के द्वारा हमारे समय की बचत होती है, कथन सही है। यह वर्कशीट की रूपरेखा बनाता है, नहीं, रूपरेखा बनाने के लिए इसका प्रयोग हम नहीं करते हैं। यह एक सीट में परिवर्तन के प्रारूप को समान रूप से बनाए रखता है, बिल्कुल इसके द्वारा है ना। फॉर्मेटिंग को समान रूप से बनाए रखा जा सकता है। मैक्रो जो है ग्रुप ऑफ कमांड्स होता है जिनका प्रयोग हमारे डॉक्यूमेंट में या वर्कबुक में बार-बार किया जाता है। तो इसका सेकंड और फोर्थ जो ऑप्शन है, कथन है, वो सही हो जाएगा। तो सेकंड और फोर्थ किसमें है? केवल दो और चार। इस प्रश्न का सी उत्तर सही हो जाएगा साथियों, केवल दो और चार। तो साथियों ये थे हमारे कंप्यूटर के प्रश्न। ठीक है, धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक सर। हाँ हो गया।